जो सपनों की गाड़ी हम देखते हैं वो उन्होंने अचीव करी हुई है और एक सपनों का घर जो हम चाहते हैं वो उन्होंने बनाया है। क्या आप चाहते हैं कि वो अपनी लाइफ का सार, अपनी लाइफ का इस वेबिनार में रखे और हमें एक रास्ता दिखाएं कि हम भी उनके जैसे अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं? बिल्कुल सर, कहीं ना कहीं आप चाहते हैं तभी आप इस स्क्रीन में हैं। और मैं उनकी बहुत, मैं देख लेता हूँ सर को आए नहीं आए एक बार। यस सर, किसी भी समय हमारे बीच में आ सकते हैं और मैं आपसे फिर से कहूंगा कि प्लीज कॉपी और पेन निकाल के जरूर बैठिए अपने पास, राइट। नोट डाउन करिए वो छोटी छोटी बातें जिससे लाइफ चेंज हो सकती है सर, राइट। और मैं आपकी जोरदार तालियों के साथ मैं बुलाना चाहूंगा वो शख्स, वो शख्सियत हो चुके हैं आप, शख्स से शख्सियत हो चुके हैं, मेरे जैसे बहुत सारे लोगों के मेंटोर बन चुके हैं, लीडरशिप कोच हैं, बन चुके हैं आज। और none other than mister Sandeep Narwal sir, please welcome sir. अगर आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं सर, किसी भी समय में आ चुके हैं तो मैं देख लेता हूं। Sir is here now, please welcome sir.
Thank you so very much Manoj sir, मेरी आवाज आ रही है आपको?
सर आवाज आ रही है, थोड़ा सा कैमरा आप ऊपर कर लीजिए बस, आपका हेयर कट रहा। That's fine sir.
चलो अब ठीक है, अब मेरी आवाज आ रही है आपको?
Yes sir, yes sir.
चलो okay okay. So welcome everybody and thank you so very much Manoj Chauhan sir for uh, such a grand welcome. And uh, मैं सभी हजार लोग जो जूम पे हैं उन सबका स्वागत करता हूं और जितने भी लोग मुझे यूट्यूब पे अभी देख रहे हैं मैं उन लोगों का भी स्वागत करता हूं, क्योंकि ये जो अभी अपन वेबिनार करने वाले हैं ये वेबिनार अभी लाइव यूट्यूब पे भी है, तो वहां पे भी लोग हैं और हम जूम पे भी हैं। तो आप बड़े किस्मत वाले लोग हैं जो इस समय पे जूम पे हैं, क्योंकि आपको जूम पे आने का मौका मिला और यूट्यूब वाले जो है इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो जितने भी लोग अभी मुझे देख रहे हैं, कृपया करके मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा एक जगह पे बैठ जाइए आप और नोटबुक और पेन लेके बैठिएगा। उसके पीछे कारण ये है कि आज हम बात करने वाले हैं आपकी लाइफ के बारे में। आज हम बात करेंगे कि आप अपने लाइफ में कैसे कुछ अलग कर सकते हैं। आज हम जानेंगे कि आप अपना एक नया घर कैसे बना सकते हैं, एक नई गाड़ी कैसे ले सकते हैं, एक नया अकाउंट बैलेंस कैसे आप अपने मेंटेन कर सकते हैं। तो आज हम इन सारी चीजों के बारे में जानेंगे और आज हम जानेंगे कि आपके जो सपने हैं वो कैसे पूरे होंगे। आज हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, लेकिन जो बातों का मेन मुख्य इंसान होगा वो आप होंगे। मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताता हूं कि इस पूरी मीटिंग में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इंसान है आज आपके लिए, ना वो मैं हूं, ना आपका पड़ोसी है, ना कोई और है। इस पूरी मीटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट आदमी आज आप खुद हैं।
तो अपने लिए बैठिएगा, अपने परिवार के लिए बैठिएगा, अपने बच्चों के लिए बैठिएगा, बीवी के लिए बैठिएगा, माँ बाप के लिए करिएगा। रीजन क्या है कि आज अगर संडे के दिन दोपहर को 12 बजे अभी आप लोग अगर मुझे जूम मीटिंग में सुन रहे हैं या इस मीटिंग में आए हैं तो एक बात तो पता लग जाती है कि आप अपने जीवन में करना तो बहुत कुछ चाहते हैं। मतलब आप जो जीवन अभी जी रहे हैं, जो भी अपनी लाइफ को जैसे भी कर रहे हैं अभी, आप उस लाइफ में थोड़ा बहुत एडिशन करना चाहते हैं, मतलब आप कुछ और भी चाहते हैं। इसलिए आज 12 बजे आप संडे के दिन यहाँ पे आए। अदरवाइज आप क्या कर सकते थे? आप अभी कर सकते थे अपना आ, आप अभी आज क्या कर सकते थे? आप आराम से घर पे बैठ सकते थे। आप अभी और क्या कर सकते थे? आप आराम से फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब पे कुछ गाने, फिल्में, कुछ भी कर सकते थे आप चाहते तो। लेकिन अगर आपने इस मीटिंग को चुना है तो इस मीटिंग को चुनने का सीधा सीधा मतलब ये होता है दोस्त कि आप कुछ करना चाहते हैं। तो आज आपकी इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए मैं आगे बढ़ूंगा और आगे चलूंगा और आज अगले 40 मिनट में मैं कोशिश करूंगा कि जो भी आज आपकी इच्छाएं हैं, जो भी आज आपके सपने हैं, जो भी आज आपके दिल में है, मैं कोशिश करूंगा कि मेरे शब्दों से, मेरे मुंह से निकले हुए शब्द आपके दिल तक पहुंचे और आपको समझा पाए कि इस जीवन में और इस धरती पे जितने भी लोग सफल हुए वो कैसे सफल हुए उसके बारे में जानेंगे। और मैं चाहूंगा कि आपको वो चीजें समझ में आए, क्योंकि जब 2014 में मैंने इस इंडस्ट्री को देखा, उससे पहले मैं एक साधारण सा इंजीनियर हुआ करता था और नॉर्मल से मध्यम वर्गीय परिवार में मैं पला बड़ा, जिस मध्यम वर्गीय परिवार में मेरे फादर जो थे वो जॉब पे थे और मेरी मम्मी जो थी वो हाउस वाइफ थी। तो एक मध्यम वर्गीय परिवार में क्या सिखाया जाता है बच्चे को अमूमन कि अच्छा पढ़ लिख ले और अच्छी नौकरी कर ले, तो मेरे को भी वही सिखाया गया। तो सैनिक स्कूल, जैसा कि मनोज चौहान सर ने बताया मेरे बारे में, उसके बाद में फिर वाईएमसीए कॉलेज फरीदाबाद में, उसके बाद में जॉब की मैंने, कैंपस प्लेसमेंट हुआ। लाइफ अच्छी थी क्योंकि बचपन से एक ही बात बताई गई थी कि अच्छा पढ़ लिख लियो और अच्छी नौकरी कर लियो। तो मैं मतलब एक बार जो मुझे बोल दिया गया तो मैं उस पर लग गया था। लेकिन कहने का मतलब ये था कि दोस्त के अब जब नौकरी कर रहे थे तो नौकरी करते करते कितने लोगों के सपने पूरे होते हैं। तो मैंने देखा कि मैं ज्यादा से ज्यादा नौकरी में क्या कर सकता हूँ, ज्यादा से ज्यादा जो मेरे बिजनेस हेड है मिस्टर वी के लूथरा, उनकी तनख्वाह तक जा सकता हूँ। और उनकी तनख्वाह आज 55 से 60 साल की उम्र है। 60 साल की उम्र में किसी इंसान की अगर तनख्वाह 5 लाख रुपए महीना भी हो जाती है तो वो भी कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि पचास साठ साल, साठ साल की उम्र में कोई आदमी अगर 5 लाख रुपए कमाएगा और अगर मान लेते हैं मर्सिडीज खरीद भी ले, लैम्बोर्गिनी खरीद भी ले, तो पहली बात तो लैम्बोर्गिनी में घुसते टाइम कमर में दर्द होगा, बाहर निकलते टाइम पता नहीं दर्द कितना होगा, निकला जाएगा कि नहीं निकला जाएगा। मैंने सोच लिया अगले 3-4 साल में अगर सफल होना है तो दोस्त बिजनेस ही करना पड़ेगा।
तो अपने पुराने दबे हुए सपनों को पूरा करने के लिए मैंने मार्केट में रिसर्च करना चालू किया, जैसे कि आज आप ढूंढ रहे थे, मैं भी ऐसे 2014 में ढूंढ रहा था। और वो कहते हैं, एक बुक है एल्केमिस्ट, तो उस बुक में लिखा हुआ है कि जिसको आप ढूंढ रहे हो वो आपको ढूंढ रहा है। तो जैसे आप याद करो, पिछले एक दो महीने में आपने हंड्रेड परसेंट प्रार्थना करते हुए या कभी दिल से या दोस्तों के आगे, मम्मी पापा के आगे कभी ये बात जरूर बोली होगी कि यार अपना भी कुछ करवा दे भाई, अपने को भी कुछ अपॉर्चुनिटी दिलवा दो, हैं। वो गाना था ना अदनान सामी का, मुझको भी तो लिफ्ट करा दे, तो कुछ ऐसी वैसी बातें आपने बोली होंगी हंड्रेड परसेंट। तो जिसकी वजह से आपको आज ये जूम मीटिंग का लिंक मिला और आज आप यहाँ पे मेरा वेबिनार देखने आए हैं, क्योंकि आप कुछ करना चाहते हैं। तो मैं दोस्त आपके <clears throat> इसी जो आपकी इच्छा है इसी को आगे बढ़ाते हुए और इसकी जो आपकी सर्च है इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं आगे लेके चलता हूं मेरे वेबिनार की तरफ और मेरी पीपीटी की तरफ। तो मैं अब सीधा लेके चलता हूं मेरी पीपीटी की तरफ। तो कुछ भी मैं चालू करूं उससे पहले मेरे कुछ सवाल हैं, मेरे कुछ सवाल हैं आप लोगों से। तो सबसे पहला मेरा सवाल आप लोगों से क्या है, मेरा सवाल है कि क्या आप सपने देखते हैं, क्या आपके सपने हैं? अगर हैं तो क्या उन्हें पूरा भी करना चाहते हैं आप? अगर हाँ तो क्या आप एक वेल्दी मतलब रईस जिंदगी जीना चाहते हैं, वेल्दी लाइफ जीना चाहते हैं? अगर हाँ तो चौथा सवाल मेरा आपसे एक है, क्या आप फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हैं? क्योंकि फाइनेंशियली फ्री होना दोस्त, धरती पर सिर्फ पांच प्रतिशत लोग हैं जो फाइनेंशियली फ्री हैं। Only five percent of people are financially free on this mother earth. ऐसा क्यों है कि सब लोग चाहते तो हैं सफल होना, लेकिन सब सफल नहीं हो पाते। सब लोग चाहते हैं करोड़पति बनना, लेकिन सब करोड़पति नहीं बन पाते। ऐसा क्यों है? यह सबसे बड़ा सवाल है। इसके ऊपर हम आज जरूर चर्चा करेंगे। आज हम चर्चा करेंगे कि कैसे अंबानी, टाटा, बिरला, अडानी, ये गोदरेज सारे इतने अमीर अमीर लोग बने। अडानी कभी चाल में रहते थे मुंबई के झुग्गी झोपड़ियों में, तो अडानी कैसे आज इंडिया के दूसरे नंबर के अमीर आदमी बने, कैसे किया इन सब लोगों ने, राइट। और मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि पैसा तो कमा लिया, तो क्या पैसा कमाने के बाद आप खुश और पॉजिटिव रहना चाहते हैं? अगर हाँ, तो मेरा आपसे अगला सवाल ये है दोस्त कि क्या आप एक नया काम करने के लिए रेडी हैं? क्योंकि दोस्त आप आज तक जो भी करते आए हैं, अगर आगे भी वही करेंगे तो जो आज आपका लाइफस्टाइल है आगे भी वही रहेगा। मान लेते हैं कि आज आप पैंतीस हजार रुपए की तनख्वाह पे हैं और आगे भी अगर वही नौकरी करेंगे पैंतीस हजार रुपए वाली, तो मर्सिडीज कैसे आएगी? और आपका सपना मर्सिडीज का है। मर्सिडीज भी छोड़ो, होंडा सिटी कैसे लोगे? होंडा सिटी भी छोड़ो, जो गाड़ी लेना चाहते हो कैसे लोगे? क्योंकि अभी तक पैंतीस हजार रुपए में तो आपका घर चलना बड़ी मुश्किल है, तो सपने कैसे पूरे होंगे? सपने तो फिर उसमें पूरे नहीं हो सकते।
तो मेरे दोस्त, नया पैसा पाने के लिए हमेशा इंसान को नया काम करना पड़ता है। तो ज़ाहिर सी बात है सर, जैसे कि वो कहते हैं ना कि अगर आपको मान लेते हैं लंदन जाना है और आपने अपने घर से मर्सिडीज उठाई या कोई भी गाड़ी उठाई, तो गाड़ी जो है ना, जो आपके घर पे है, वो आपको लंदन नहीं पहुँचा सकती। आपकी गाड़ी आपको एयरपोर्ट तक पहुँचा सकती है। एयरपोर्ट के बाद आपको फ्लाइट पकड़नी पड़ेगी लंदन जाने के लिए। तो मेरे दोस्त, आपकी जो ज़िंदगी है अभी, आपका जो सोर्स ऑफ़ अर्निंग है, उस सोर्स ऑफ़ अर्निंग ने, उस कमाई ने आपको जो ज़िंदगी देनी थी वो दे दी, आपको जो लाइफस्टाइल देना था वो दे दिया, अब उससे ज्यादा वो नहीं दे सकता। अगर आपको उससे ज्यादा चाहिए तो आपको उससे ज्यादा कुछ करना पड़ेगा और कुछ नया करना पड़ेगा। तो आज उस नए के लिए हम यहाँ पे बैठे हैं दोस्त, राइट। तो आगे मैंने सपनों की बात करी तो किस तरह के सपने? देखो, किसी का सपना हो सकता है घर का, बड़ा सा घर हो, बड़ी सी गाड़ी हो, लग्जरी गाड़ियाँ हो, घूमने जाएँ, फैमिली के साथ में जाएँ, अकेले घूमने जाएँ, अकाउंट बैलेंस बहुत लाखों करोड़ों में हो, बच्चों की अच्छी एजुकेशन हो और फाइनेंशियल सिक्योरिटी। ये सबसे ये सबसे अहम चीज है जो आज के समय पे कोरोना के आने के बाद में लोग समझे हैं। फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्या होती है कि भाई भगवान ना करे कुछ भी ऐसा हो जाए, ऊपर वाला ना करे कि ऐसा कुछ भी हो जाए कि हम काम नहीं कर पा रहे हैं या हम परिवार छोड़ के चले जाएँ, हमारा फैमिली फोटो में से हमारा फोटो अगर हट जाए, वैसे माफ करना इस बात को बोलते हुए, लेकिन इमेजिन करो कि अगर ऐसा हो जाए तो क्या हमारा परिवार जैसा अभी जिंदगी जी रहा है क्या वैसी ही जिंदगी जीता रहेगा? न जाने कोरोना के टाइम पे कितने घर के जो मेन अर्निंग मेंबर थे वो चले गए। अब उनकी फैमिली का क्या होगा ये कोई डिस्कस नहीं करेगा, ना किसी न्यूज चैनल में आएगा, कहीं कुछ नहीं होगा। लेकिन वो क्या वो वैसी ही जिंदगी जी पाएँगे जैसी जिंदगी वो अपने घर के मुखिया के रहते हुए जी पा रहे थे? तो इसको बोलते हैं फाइनेंशियल सिक्योरिटी। अगर आपको लगता है कि हाँ आपने अपने परिवार को इतना सशक्त कर दिया है कि आप काम करें या ना करें, आप रहें या ना रहें, आपके घर वालों को कभी पैसे की दिक्कत ना हो, तो इसका मतलब आप फाइनेंशियली सिक्योर हो। लेकिन अगर सोचो आप डॉक्टर हो और तीन महीने क्लिनिक ना खोलो, आपकी दुकान है दो महीने दुकान ना खोलो, आपकी नौकरी है दो महीने नौकरी पे मत जाओ, मेरे दोस्त आपका घर क्या वैसे ही चलेगा जैसा अभी चल रहा है? इसका मतलब हमें हमें अभी फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं हुई है। ये अब ये जाहिर सी बात है सर, सपना हर कोई देखता है तो पूरा क्यों नहीं कर पाता? ये बहुत बड़ा अपने आप में एक सवाल है कि जब सपने हर कोई देख रहे हैं तो पूरा क्यों नहीं कर पा रहा हर एक आदमी उसको? तो उसके आगे क्या जवाब आता है दोस्त? सबसे बड़ा जो आंसर वो ये है कि हर एक आमदनी की जो, हर एक इंसान की जो आमदनी है, जो इनकम है, जो सैलरी है, जो कमाई है, बिजनेसमैन की जो भी इनकम है, वो छोटी सी है, खर्चे बहुत बड़े हैं।
और यहाँ तक फिर भी ज़िंदगी ठीक थी लोगों की, लेकिन जब से ये कोरोना आया ना सर, इसने लोगों को बेरोजगार करके रख दिया। ये पिछले कोरोना का मैं आपको आंकड़ा दे रहा हूँ दोस्त, चौदह करोड़ लोग बेरोजगार हो गए थे पिछले साल। और पिछले साल ये आंकड़ा निकल के आया था कि 30 करोड़ लोग बेरोजगार हो जाएँगे। ये सीएमआईई की रिपोर्ट थी, बिज़नेस टुडे ने ये पब्लिश किया था डेटा। और सीएमआई की रिपोर्ट क्या है? Central monitoring for Indian economy, उन्होंने रिपोर्ट जनरेट करी थी। और जो नया कोरोना आया ना सर, उसने लगभग चौहत्तर लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया। आप ये सारे आंकड़े जो है टैली कर सकते हैं गूगल करके। ये हालत हो चुकी है अनएम्प्लॉयमेंट की। इसको भी गोली मारो। मैं आपसे सवाल एक पूछता हूँ दोस्त, आप मुझे बताओ, कोई बिज़नेस आज के समय पे क्या प्रॉफिट कमा पा रहा है? सबके शटर नीचे हैं, मॉल बंद पड़े हैं, कहाँ से बिज़नेस होगा? हो ही नहीं रहा, फैक्ट्रियाँ बंद पड़ी हैं। और बिजनेसमैन की तो ऐसी हालत है, नौकरी वालों की और देखो, नौकरी लग रही कि छूट रही है, नौकरी छूट रही है। और जिनको नौकरी से नहीं निकाला जा रहा, उनकी नौकरी में सैलरी भी नहीं बढ़ रही, सैलरी कम हो रही है। सैलरी क्यों कम कर रहे हैं? कह रहे भाई तुम ऑफ़िस तो आ ही नहीं रहे हो, हमारे पास इनकम, हमारी इनकम खत्म होगी तो कंपनी कुछ ही बहाना देके सैलरी कम करे जा रही है। और जिसकी सैलरी भी कम नहीं हुई और जिसको नौकरी से भी नहीं निकाला गया, तो ज्यादा खुश मत होइए दोस्त, क्योंकि जिनको निकाला गया ना नौकरी से, वो आपकी ही नौकरी के लिए अप्लाई करेंगे और बोलेंगे इस आदमी को तीस हजार देते हो, मैं पंद्रह हजार में ये काम करने के लिए रेडी हूं, इसको निकाल दो, मुझे पंद्रह हजार में रख लो। आपकी नौकरी पे खतरा है, पता है आपको इस बात का? ये जो चौदह करोड़ लोग बेरोजगार हुए हैं, ये आपकी नौकरी के लिए आएँगे, ये कहां जाएंगे? क्योंकि इनके पास स्किल्स तो है, एक्सपीरियंस तो है, ये तो नौकरी तो ढूंढेंगे ना, और नई नौकरियाँ पैदा नहीं हो रही हैं, तो ये तो जो एग्जिस्टिंग नौकरी वाले लोग हैं उन्हीं की नौकरियाँ खाएँगे। और सारी बातें छोड़ो मुझे दोस्त, आप एक बात बताओ, बेरोजगारी कम हो रही है कि बढ़ रही है? बेरोजगारी सर बढ़ती जा रही है। आलम ये हो चुका है बेरोजगारी का कि जितने ग्रेजुएट मुझे अभी देख रहे हैं या जितने ग्रेजुएशन करते हुए बच्चे मुझे जो देख रहे हैं, जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं ना अभी, जितने वो मुझे अभी देख रहे हैं, देखो आलम ये हो चुका है कि आज उनको खुद पता है इस बात का कि उनको नौकरी नहीं मिलेगी, और उसके बावजूद भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं। उनको खुद पता है कि उसके बाद में तैयारी करनी पड़ेगी, एम टेक या पता नहीं उसके बाद में मास्टर्स करनी पड़ेगी, हो सके तो पीएचडी भी करनी पड़ेगी, पीएचडी करने के बाद में तीस चालीस हजार रुपए की, पचास हजार रुपए की नौकरी लगेगी। और पीएचडी करते करते इंसान हो जाता है बत्तीस तैतीस साल का, और बत्तीस तैतीस साल की उम्र में जब आदमी काम करना चालू करेगा तो क्या होगा? और कई तो पीएचडी तक कितने पहुँच पाते हैं? कोई भी नहीं, हार्डली कोई एक। सब लोग ग्रेजुएशन के बाद में अपना निपट लेते हैं क्योंकि घर वालों के पास इतना पैसा ही नहीं होता। बेरोजगारी बढ़ती ही जा रही है दोस्त, बढ़ती ही जा रही है। पानीपत में तेरह चपड़ासियों के पद निकले कोर्ट में, तेरह हजार बच्चे पहुँच गए वहाँ पे आवेदन पत्र लेके, जिसमें बीटेक, एमटेक, पीएचडी होल्डर्स भी थे। ये हमारे देश में बेरोजगारी का आलम है। और मैं आपको बता दूँ दोस्त, इस समय पे इंडिया आज तक के सबसे चरम सीमा पे है बेरोजगारी की, एट परसेंट पे पहुँच चुका है बेरोजगारी की चरम सीमा पे। आज तक इतना इंडिया बेरोजगार हुआ ही नहीं था जितना कि अप्रैल मंथ में हुआ और अभी होता जा रहा है।
क्योंकि अभी तो हम ऑक्सीजन सिलेंडर, प्लाज्मा, रेमडेसिविर, अभी बेड अरेंज करना, कोरोना की मौतें, लाशें, गंगा में लाशें बह गई, ममता दीदी, अभी तो हम इन मुद्दों में अटके हुए हैं। अभी तो हमारे को टॉपिक मिला हुआ है फेसबुक पे जाके लड़ाई करने का इन सब मुद्दों पे। जब ये मुद्दे खत्म हो जाएंगे, जब ये कोरोना खत्म हो जाएगा दो तीन महीने के बाद में, तब क्या करोगे? बेरोजगारी का जो एकदम से अंबार फूटेगा और कोई न्यूज चैनल इसको नहीं दिखाएगा कि इन सब का ये जो अभी हुआ है कोविड की वजह से, इसमें जो बेरोजगार हुए हैं उस बेरोजगारी को कोई न्यूज चैनल नहीं दिखाएगा, कोई नहीं दिखाएगा। असलियत तो दिखाना ही भूल गया ये देश। यहां पे सिर्फ आपको एंटरटेनमेंट दिया जाता है दोस्त। तो बेरोजगारी कम होती जा रही है, अफीम दे दी गई है न्यूज चैनलों ने। टीवी अफीम देता है आपको कि आप अपने गम भूल जाओ। अफीम लेने के बाद आदमी ना ऐसे खुश रहता है। तो वैसे ही न्यूज चैनल या जितने टीवी पे जितना भी आता है, जो भी टीवी पे देखता है वो अफीम है। आप अपनी असलियत को भूल जाते हो दोस्त, कि आप अपनी उस गरीबी को भूल जाओ, उस महामारी मारामारी को भूल जाओ, उस दुख दर्द को भूल जाओ और एंटरटेनमेंट लो बस। वही बात है, आदमी दारू क्यों पीता है कि गम भुला ले थोड़ा सा, और जब जब दारू उतर जाती गम तो फिर वापस आ जाता है। <laughs> लेकिन वो जो दारू है वो उस समय के लिए गम भुला देती है बस। तो मेरे दोस्त ऐसे ही आपके साथ किया जा रहा है अभी। तो अभी आपका टेम्परेरी गम भुलाया जा रहा है आपको सोशल मीडिया पे ऐसे स्टंट्स देके कि भाई आप जो है इन स्टंट्स में ही उलझे रहे हैं, असली जो मुद्दा वो तो भूल ही जाएं आप। खैर ये तो प्रॉब्लम की बात है, मैं यहाँ प्रॉब्लम डिस्कस करने नहीं आया, मैं तो आज आपको सोल्यूशन देने आया हूं। और कई बार मैं भावुक भी हो जाता हूं देश के प्रति, क्योंकि मेरे जो आइडियल हैं वो भगत सिंह हैं, तो भाई उनके विचार तो फिर उनके विचार ही थे, तो इसलिए मुझे कई बार गुस्सा भी आता है कि रोजगार देने की बजाय ये हो क्या रहा है इस देश में। खैर क्या करे, युवा भी क्या कर सकता है। असली यूथ आइकन तो भगत सिंह थे, लेकिन युवा भी क्या कर सकता है। युवा अब जागेगा, रोज सुबह जागता है युवा और अपना एक डेढ़ जीबी डेटा खत्म करके सो जाता है युवा। <laughs> आज का युवा सिर्फ यही कर रहा है। <laughs> युवा तो मेन चीज में घुस ही नहीं रहा, जो मेन मुद्दे हैं। खैर उसमें घुसने के लिए भी तो पैसा चाहिए, उसमें घुसने के लिए तो थोड़ा आत्मशक्ति चाहिए। अब जब है ही नहीं तो क्या करें, खैर उसमें नहीं चलते, वो एक अलग मुद्दा है। तो खैर मैं तो सोल्यूशन देने आया हूं, मैं यहाँ पे किसी को सवाल करने नहीं आया, किसी गवर्नमेंट को, किसी देश को, मैं तो यहाँ सोल्यूशन देने आया हूं, क्योंकि I am a solution provider. तो मेरे दोस्त अपने सोल्यूशन पे जाने से पहले मैं आपको एक बहुत जबरदस्त बात और बताता हूं कि बेसिकली कोई भी आदमी अगर काम करता है ना धरती पे, तो तीन चीज के लिए करता है कि उसके पास में पैसा हो, उसके पास में टाइम हो खर्चने के लिए, और उसके पास में सिक्योरिटी हो। सिक्योरिटी मैंने भी बात करी थी, वही सिक्योरिटी ना। अब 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 अब, अब मैं फॉर्मूला देने वाला हूं आपको, डायरी पेन आप अपना ना पकड़ लीजिए अभी। अब मैं देने वाला हूं आपको फॉर्मूला रईस बनने का। तो रईस बनने का फॉर्मूला आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
तब आप बोलेंगे ये क्या, ये तो गोले गोले हैं, फॉर्मूला तो A square plus B square type के होते हैं, पाइथागोरस थ्योरम टाइप, ये क्या फॉर्मूला दे दिया, तो गोले गोले हैं। अब थोड़ा ध्यान से सुनना जो मैं अगली बातें बोलने वाला हूं। ये जो गोले हैं ना, यही गोले फॉलो करके सारे करोड़पति करोड़पति बन गए। देखो एक्चुअली में होता क्या है कि कोई भी कंपनी कैसे काम करती है, कंपनी का ऊपर मालिक होता है, उसके नीचे बिजनेस हेड आते हैं, उसके नीचे VP, AGM, DGM, general manager लोग आते हैं, उसके नीचे सीनियर वर्कर आते हैं, उसके नीचे वर्कर आते हैं। ऐसी तो हर एक कंपनी काम करती है, करती है ऐसे ही काम। जिस कंपनी में आप जॉब करते हो वो भी ऐसे काम करती है। ये उस कंपनी का आप हायरार्की सिस्टम लगा लो या ऑर्गेनोग्राम लगा लो या काम लगा लो कि ऐसे ही काम करती है। अब इसके अंदर चलते हैं, देखो ये है फॉर्मूला। ओनर जो है उसके पास में पैसा है, बिल्कुल है, टाइम है, उसके पास में चॉइस है टाइम की। अंबानी का मन करेगा तो सोमवार जाएगा, नहीं करेगा तो नहीं जाएगा, उसको, उसको पंच थोड़ी करना है, तनख्वाह थोड़ी मिलनी है उसको पंच की वजह से। और सिक्योरिटी भी है, कुछ भी हो जाए अंबानी को, वैसे तो ना करे ऊपर वाला, लेकिन अगर आज कुछ भी हो जाता है अंबानी को तो उसका घर जो है वो रोड पे नहीं आएगा। अब अगर अपर मैनेजमेंट की बात करूं, जिनकी आमदनी, जिनकी तनख्वाहें, जिनका खर्च, जो इनकम होती है वो साढ़े तीन लाख से ऊपर होती है, तो उनके पास में पैसा तो बहुत होता है लेकिन टाइम नहीं होता और ना सिक्योरिटी होती। अब जो मिडिल मैनेजमेंट आती है ना, तो उनके पास में मिडिल मैनेजमेंट होती कौन है, पहले ये सुनो, जिनकी तनख्वाह पैंतीस हजार से लेके साढ़े तीन लाख होती है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे इसमें। क्या आपके पास में पैसा होता है? ना। टाइम होता है? ना। सिक्योरिटी होती है? ना। कोई आपसे एक लाख रुपए मांग ले तो पैसे नहीं है, कोई बोले चल पांच दिन के लिए गोवा तो टाइम नहीं है। मतलब मेरे तो, मैं तो क्या करूं, लोग तो ऐसी ऐसी बातें बोलते हैं। एक से मैंने पूछा, मैं कहा और भाई पैसे वैसे तो ठीक कमा रहा, कह रहा अरे जहर खाने के पैसे नहीं है। मैं कहा तो एक काम कर, चल कहीं घूमने चल ले, कर हम मरने का टाइम नहीं है। <laughs> जहर खाने के पैसे नहीं, मरने का टाइम नहीं, कैसी कैसी बातें करते हैं लोग। खैर, तो लोअर मैनेजमेंट कौन होती है? लोअर मैनेजमेंट वो होती है जिनके तनख्वाह जो है पैंतीस हजार से कम होती है। अब उनके पास में टाइम बहुत होता है लेकिन ना पैसा होता ना सिक्योरिटी होती। तो जो वर्ड मैं दूंगा आपको, जो अब फॉर्मूला दूंगा आपको, वो है असली फॉर्मूला। उसको चाहे तो आप बड़े बड़े अक्षरों में अपने पेन पे, हाथ पे, माथे पे जहां लिख लाओ लिख देना, क्योंकि वो फॉर्मूले की वजह से सारे लोग करोड़पति हुए हैं। और उस फॉर्मूला का नाम है नेटवर्क। मालिक के पास में तीनों चीजें हैं, पैसा भी है, टाइम भी है, सिक्योरिटी भी है, क्योंकि मालिक के पास एक नेटवर्क है। नेटवर्क बोले तो कि कुछ लोग हैं जो उसके लिए काम करते हैं। अब मैं आपसे अगर पूछूं कि धरती पे कोई भी एक ऐसा आदमी जिसके पास में पैसा है, टाइम है, सिक्योरिटी है, जो बहुत बड़ा करोड़पति है, है तो एक, एक बात सोच के देखो, कोई भी एक करोड़पति खरबोपति आदमी के बारे में सोचो, क्या उसके नीचे कुछ लोग काम करते हैं? तो जवाब आएगा हाँ काम करते हैं। और किसी भी गरीब आदमी, मिडिल क्लास आदमी को देखो और सोचो क्या उसके नीचे कोई आदमी काम करता है? तो जवाब आएगा ना।
माँ बाप को ही देख लो हमारे, किसी और के नीचे काम किया तो कोई और करोड़पति बन गया, माँ बाप आज भी जो हमारे मिडिल क्लास ही है। और हमारे माँ बाप भी हमें वही सिखा रहे हैं, अच्छा पढ़ लिख ले, अच्छी नौकरी कर ले। अरे नौकरी तो आपने कर ली, आपका क्या हुआ? वही हमारा होएगा, जाहिर सी बात है दोस्त। तो अपने को नेटवर्क बनाना पड़ेगा। अगर आपको रईस बनना है, करोड़पति बनना है, अपने खानदान का सबसे पहला बिलियनियर बनना है, सेल्फ मेड इंसान बनना है, तो आपको नेटवर्क बनाना पड़ेगा। तो नेटवर्क बनाने का मतलब क्या है? नेटवर्क बनाने का मतलब है कि बिजनेस चालू करना, क्योंकि नेटवर्क तो बिजनेस में ही बन सकता है। तो ये बात जानते हुए कि नौकरी से ज्यादा पैसा बिजनेस में है, तो लोग बिजनेस करते क्यों नहीं? क्यों नहीं करते लोग बिजनेस? तो इसके पीछे चार कारण हैं, चार रीजन है जिसकी वजह से कोई भी आदमी बिजनेस नहीं करता। धर, इंडिया या धरती लगा लो आप, 700 करोड़ लोगों में से 95% लोग बिजनेस नहीं करते, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। लाखों करोड़ों रुपए है ही नहीं लगाने को, कईयों के पास हैं तो वो रिस्क नहीं लेना चाहते, हम लगाना ही नहीं चाहते। कहीं कहीं लगाने को तैयार बैठे हैं तो उनके पास में नॉलेज नहीं है कि यार मैं कौन सा बिजनेस चालू करूं, समझ नहीं आ रहा, पैसे तो हैं लगा भी सकता हूं, कौन सा काम चालू करूं। और कई काम भी चालू करने के लिए बैठे हैं, ज्ञान भी है लेकिन टाइम नहीं उनके पास में, क्योंकि कुछ ना कुछ अपना पहले से कर रहे हैं। कोई नौकरी में है तो नौकरी नहीं छोड़ सकता, क्योंकि जहां पे 50-60 लाख रुपया लग गया किसी का, 1 करोड़ रुपया लग गया, तो उसको अपना नौकरी छोड़ना पड़ेगा। अब वो छोड़ नहीं सकते क्योंकि रोजी रोटी तो वो चल रही है। बिजनेस तो 4 साल में पैसे कमा के देगा, 5 साल बाद पैसे कमाते हैं। और फोर्ब्स ने बात बोली है कि 95% बिजनेस जो है, 96% बिजनेस जो है पहले 5 साल में बंद हो जाते हैं। वो क्यों हो जाते हैं वो बात की बात है, जब आप मेरे साथ में आओगे तब मैं आपको टीच करूंगा। लेकिन अभी इतना समझ लो दोस्त के 4 कारण है जिसकी वजह से कोई आदमी बिजनेस नहीं कर पाता। लेकिन जिस बिजनेस की मैं बात करने वाला हूं आपके आगे, उस बिजनेस में आपका ना तो पैसा लगेगा, नील इन्वेस्टमेंट है, रिस्क फ्री बिजनेस है, नॉलेज हम देंगे आपको, एक सिस्टम नॉलेज देगा, और पार्ट टाइम का बिजनेस है। आपको दिन में मात्र 1 से 2 घंटे मोबाइल पे लगाने हैं, लैपटॉप पे लगाने हैं, और आप महीने का आराम से 25 से 30 हजार रुपए मिनिमम पहले 2-3 महीने में कमा सकते हैं। तो ऐसा एक कोई बिजनेस है। तो मैं जानना चाहता हूं आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो ऐसा बिजनेस करना चाहते हैं। पहले तो मुझे हाथ खड़े करके बताओ कि yes sir I want to do. Okay, ये तो बाप रे बाप, तो सबने हाथ खड़ा कर लिया रे। और जो हाथ खड़ा नहीं करेगा वो सोच रहा है कि मैं कौन सा दिख रहा हूं, तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको नहीं देख पा रहा हूं, ऊपर वाला तो देख रहा है। <laughs> भाई सिंपल सी बात है, जिसको चाहिए वो तो ऊपर वाले को हाथ बोलेगा कि हाँ भाई अपने को दे। खैर देखो, मेरे बिजनेस में जाने से पहले मैं आपको ना दो तरीके के लोग और हैं जिनके बारे में बात करूंगा। दो तरीके के लोग हैं जो पैसे बहुत कमाते हैं। तो सबसे पहले आदमी के, सबसे पहली कैटेगरी के बारे में बात करेंगे अपन। तो सबसे पहली कैटेगरी क्या है? सबसे पहली कैटेगरी है बिजनेसमैन।
तो बिजनेस, अभी सवाल मन में उठता है कि यार बिजनेसमैन कैसे पैसे कमाते हैं? बिजनेसमैन नेटवर्क बनाते हैं sir, they always create network. जैसे जियो ने क्या बनाया नेटवर्क, एयरटेल ने क्या बनाया नेटवर्क, हल्दीराम, मैकडी, केएफसी इन्होंने क्या बनाया, जगह जगह पे काउंटर खोल दिए, नेटवर्क बनाया। Colgate, Lux, Head and Shoulder, Harpic आपके बाथरूम में घुस गया, जगह हर एक न जाने कितने घरों में कोलगेट घुस गया है। पचास साठ कितने रुपए की आती है, सौ रुपए की टूथपेस्ट आती है और न जाने कितने करोड़ लोगों के घर में है। तो अगर एक टूथपेस्ट से भी वो पांच रुपए कमाता है तो भाई सोच लो आप दस दिन के कितने करोड़ रुपए कमा लिए उसने। तो क्या है, जगह जगह पे उसने नेटवर्क बना दिया, तो उसने नेटवर्क बनाया बिजनेसमैन ने। अब दूसरी बात, सेलिब्रिटी बहुत पैसा कमाते हैं, तो सेलिब्रिटी कैसे पैसा कमाते हैं, अब ये सबसे जरूरी बात है, सबसे अहम सवाल है, सेलिब्रिटी कैसे पैसा कमाते हैं। देखो शाहरुख खान का जो मेन काम है ना वो तो एक्टिंग है, लेकिन शाहरुख खान देखो फेयर एंड हैंडसम की क्या कर रहा है, मार्केटिंग। सेलिब्रिटीज जो है दोस्त वो मार्केटिंग करते हैं। देखो विराट कोहली मान्यवर का मालिक नहीं है, लेकिन विराट कोहली मान्यवर की मार्केटिंग करता है। तो विराट कोहली पिछले साल अगर मैं 2019 की बात करूं तो विराट कोहली ने 220 करोड़ रुपया कमाया है मात्र ऐसे ब्रांड्स को एंडोर्स करके, इन ब्रांड की मार्केटिंग करके, ऐसे ऐसी ब्रांड्स की। और उसका क्रिकेट से जो इनकम है पूरे साल का वो 60 करोड़ है। क्रिकेट से 60 करोड़ और एडवर्टीजमेंट करके 220 करोड़ रुपए। अब सोचो मेन काम से ज्यादा पार्ट टाइम में कमा रहे हैं लोग। मतलब ये अच्छा ये कब करते हैं, ये ये जो एंडोर्समेंट है, जो काम है, ये पार्ट टाइम वाला काम कब करते हैं? ये तब करते हैं जब ये अपने मेन काम से फ्री हो जाते हैं। ये जब अपने मेन काम से फ्री होते हैं ना दोस्त, जैसे शाहरुख खान मूवी से फ्री हो गया शूटिंग से, विराट कोहली क्रिकेट से फ्री हो गया गेम खेल के, अपना मैच खेल के, तो ये मेरी और आपकी तरह ना दोस्त, मेरी और आपकी तरह गप्पे नहीं लड़ाते, दोस्तों के साथ गेड़ियां मारने नहीं जाते, टाइम वेस्ट नहीं करते। ये क्या करते हैं, अपना और पैसा कमाने का साधन ढूंढते हैं। तो ये शूट पे चले जाते हैं और वहां पे ब्रांड को एंडोर्स करते हैं और वहां से पैसे कमाते हैं दोस्त। लेकिन मैं और आप अपने पार्ट टाइम में पता क्या करते हैं, मान लेते हैं हमारी नौकरी लग गई, तो सबसे पहली बात तो क्या होती है, हमारे माँ बाप, रिश्तेदार, मोहल्ले वाले हमारी इतनी इज्जत बढ़ा देते हैं, इतनी इज्जत बढ़ाते हो, तेरी तो नौकरी लग गई, ओ भाई अब तो ये बंदा, ये बच्चा हमारा क्या हो गया, सेट। अब जो दूसरा बच्चा उसको सेट करना है, एक तो साला सेट वर्ड आ गया बीच में ना, तो मान लेते हैं कि आपको आपकी नौकरी लग गई, तो मोहल्ले सोसाइटी वाले इतने आपको चढ़ा देंगे जिसमें आपकी तनख्वाह चाहे बीस हजार रुपए है, पच्चीस हजार रुपए, वो तो आपको पता है ना कि पच्चीस हजार में आपका क्या होता है, कैसे गुजारा होता है, लेकिन मोहल्ले वालों ने तो चढ़ा दिया आपको। अब हुआ क्या कि आप नौकरी जब घर पे आ गए तो आप कोई काम नहीं करते, टीवी ऑन करते हो, टाइम वेस्ट करते हो, व्हाट्सएप व्हाट्सएप खेलते हो, फनी वीडियो भेजते हो, हा हा ही ही हू करते हो, फालतू का टाइम वेस्ट कर देते हो। लेकिन उसी समय पे ये लोग करोड़पति बन जाते हैं। क्यों पता है दोस्त, अमिताभ बच्चन के पास भी 24 घंटे हैं और आपके पास भी 24 घंटे हैं, लेकिन आप 24 घंटों में क्या करते हो ये आपको सफल और असफल बनाता है।
24 घंटे ऊपर वाले ने सबको बराबर दिए हैं दोस्त। हाँ, छोटे बड़े घर में किसी को पैदा कर दिया, काला गोरा किसी को कर दिया, कास्ट अलग कर दी, रिलीजन अलग कर दिया, लेकिन ऊपर वाले ने एक चीज सबको बराबर दी, वो क्या दिया? 24 घंटा। लेकिन कुछ 24 घंटे को वेस्ट करते हैं, कुछ 24 घंटे को यूटिलाइज करते हैं, और जो यूटिलाइज करते हैं वो आगे बढ़ जाते हैं, जो 24 घंटे को वेस्ट करते हैं वो अपना यूँ ही रह जाते हैं और सोचते रह जाते हैं ये कोई दूसरा काम करते होंगे तो तू भी कर ले। खैर, अब आगे लेके चलता हूं आपको। तो हमने इन दोनों को कंबाइन किया हमारी इंडस्ट्री ने कि बिजनेसमैन से चुराया नेटवर्क और सेलिब्रिटी से चुराया मार्केटिंग, और दोनों को मिला दिया तो हमारी इंडस्ट्री बन गई नेटवर्क मार्केटिंग। अब आप बोलेंगे यार ये तो कुछ सुना सुना सा लग रहा है। कुछ भी आप सोचे उससे पहले मैं नेटवर्क मार्केटिंग को समझाता हूं कि असलियत क्या है नेटवर्क मार्केटिंग की, थोड़ा असलियत को समझते हैं। देखो दोस्त, आपके घर में साबुन आया, टूथपेस्ट आई, कुछ भी आया तो वो आया कैसे पहले वो समझो। देखो, मैन्युफैक्चरर ने साबुन को बनाया, ओके, मैन्युफैक्चरर ने मैन्युफैक्चर किया, फिर उसको भेजा नेशनल एजेंट के पास, फिर नेशनल एजेंट ने भेजा होलसेलर के पास, थोक विक्रेता, तो होलसेलर ने भेजा सेल्स फोर्स को, और बीच में फिर वो भी आ गई आलिया भट्ट और करीना कपूर, वो अपना साबुन लेके गोरा बदन हल्दी चंदन है, वो भी ऐसे, और वो 20 करोड़ रुपए ले गई, आहा वो 20 करोड़ रुपए ले गई। फिर उसके बाद में दुकानदार के पास में आया साबुन, फिर दुकानदार से आपने खरीदा। अभी जितने बीच के लोग हैं, मैन्युफैक्चरर ने तो साबुन बना दिया और आपने जिस बनाने वाले ने बना दिया, खरीदने वाला खरीद रहा है, लेकिन बीच के लोग कौन है? ये फालतू के लोग हैं, और बीच के लोग सबसे ज्यादा पैसा खा जाते हैं। 60% पैसा, 70% पैसा ये लोग खा जाते हैं। अगर मान लेते हैं आपके पास कोई चीज 10 रुपए की पहुँची ना दोस्त, तो वो एक्चुअल में 2 रुपए की बनी थी, 8 रुपए बीच के लोग खा गए और टैक्सीज आ गए। तो अब है क्या कि 1920 में किसी के दिमाग में आया कि यार अगर मैं बीच के लोगों को गायब कर दें अपन, है ना, और सीधा मैन्युफैक्चरर से आपके तक माल को पहुँचा दे, इसको बोला गया डायरेक्ट सेलिंग या इसको बोला गया नेटवर्क मार्केटिंग। अब इसी तरीके से जो मैं आपको बता दूँ, अमेजॉन और फ्लिपकार्ट भी काम करता है। अमेजॉन और फ्लिपकार्ट ऐसे ही काम करता है, लेकिन अमेजॉन और फ्लिपकार्ट तभी तो आपको सस्ता मिलता है वहाँ पे, लेकिन अमेजॉन और फ्लिपकार्ट में ड्रॉबैक रहता है कि वहाँ पे आप पैसे नहीं कमा सकते, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग में आप मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट खरीद के आप पैसे कमा सकते हो दोस्त। तो ये ये है नेटवर्क मार्केटिंग। अब असल में बात क्या आती है कि नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में आपके कान में किसने क्या बात बोली, सबसे अहम ये सवाल है। देखो, केकई के कान में मंथरा ने बात बोली, केकई का हश्र क्या हुआ? पांडवों के कान में भगवान श्री कृष्ण ने बात बोली और कौरवों के कान में हम्म, उनके मामा ने बात बोली। आपके कान में जिसने बात बोली, हश्र तो वैसा ही होगा जैसा वो इंसान है। तो मेरे दोस्त, आपके ऊपर ये निर्भर करता है कि आप किसकी सलाह मानते हैं, आपका सलाहकार कौन है। और मेरे से आप एक सलाह जरूर लेके जाना, आज के बाद हमेशा उसी इंसान की सलाह मानना सिर्फ जिसके जैसा आप बनना चाहते हैं। जो खुद आपके जैसा है उसकी कभी भी सलाह मत मानना, क्योंकि जो खुद आपके जैसा है उसकी सलाह मान के तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। जो आदमी गोवा गया ही नहीं तो गोवा के बारे में कैसे बताएगा? अगर आपको गोवा जाना है तो जो जा चुका है गोवा उससे पूछो कि गोवा क्या है, कहां से जाएं, वो बताएगा आपको। जो खुद ही नहीं गया वो तो खाली आपको अजम्पशन देगा। अजम, आप किसी भी ना एक काम करो, किसी भी एक पैंतीस चालीस हजार वाले से पूछो कि यार ये करोड़पति आदमी कैसे बने होंगे, तो आपको सच्चाई तो बता ही नहीं सकता ना। वो तो अपने अजम्पशन बताएगा, वो तो अपने ख्याल बताएगा, आ, यार लगता है ये किया होगा। आप किसी अपने दोस्त से पूछो चंद्रयान ऊपर कैसे पहुंचा, यार कुछ तो करा ही होगा, आग लगी होगी, रॉकेट गया होगा। असलियत तो साइंटिस्ट बता सकते हैं ना दोस्त आपको, क्योंकि जिन्होंने बनाया है। तो जो खुद करोड़पति बने हैं वही तो आपको करोड़पति होने का रास्ता बता सकते हैं। तो अगर आपको करोड़पति बनना है तो किसी करोड़पति आदमी को ढूंढो, वो करो जो वो कर रहा है, आप भी करोड़पति हो जाओगे। जैसे कि भिखारी बनना है, मान लेते हैं किसी को, भिखारी के पास जाओ, पूछो तू कैसे भिखारी बना, तो भिखारी बताएगा मैं ऐसे भिखारी बना, तो आप वही काम करो, आप भी भिखारी बन जाओगे। उसमें क्या बड़ी बात है। तो ऐसी करोड़पति बना जाता है। मैंने क्या करा, मैंने करोड़पति आदमी को पकड़ा, देखा क्या करता है ये, तो वो ये नेटवर्क मार्केटिंग करता था, तो मैं नेटवर्क मार्केटिंग करना चालू किया, तो मैं भी कमा गया साढ़े तीन चार करोड़ रुपए। उसमें क्या दिक्कत है बताओ, हैं? आगे आगे सच्चाई बताता हूं आपको नेटवर्क मार्केटिंग की। W D F D S A, World Federation of Direct Selling Association ने रिपोर्ट जारी करी है जिसमें बताया गया कि 189.6 बिलियन डॉलर का ये इंडस्ट्री था 2017 में, और 76 बिलियन डॉलर जो है पैसा बट गया, और एक बिलियन में बता दूं 100 करोड़ होते हैं, और एक डॉलर लगभग 75 रुपए के बराबर होता है। तो गुणा कर लेना अपने आप कितनी बड़ी इंडस्ट्री है ये, राइट। हमारे दोस्त की सोच और हमारी सोच, हमारे गांव की सोच, हमारे रिश्तेदारों की सोच से बहुत बड़ी इंडस्ट्री है दोस्ती। 2017 में अमेरिका का टर्नओवर था 34.9 बिलियन डॉलर, लगभग 35 बिलियन डॉलर, और वहीं पे इंडिया का जो टर्नओवर था वो 1.5 बिलियन डॉलर था मात्र। 35 बिलियन डॉलर अमेरिका और 1.5 बिलियन डॉलर इंडिया। अब ये क्यों बता रहा हूं मैं बार बार, क्योंकि इंडिया अमेरिका से 10 साल पीछे है। तो 2017 में अगर अमेरिका 35 बिलियन डॉलर पे था तो 2027 में इंडिया कितने डॉलर पे होगा? 35 बिलियन डॉलर पे। अभी कितने पे है? डेढ़ पे। तो अगले 6 साल में इंडस्ट्री कितने बढ़ने वाली है? कम से कम 25 गुना इंडस्ट्री बढ़ने वाली है। ये इंडस्ट्री ही बढ़ेगी, मैं आपको बता दूं। लॉकडाउन का समय है, मैन्युफैक्चरिंग बंद, ऑटोमोबाइल बंद है, सारी इंडस्ट्री, रियल एस्टेट इंडस्ट्री बंद, एविएशन इंडस्ट्री बंद, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री बंद, क्या कौन सी इंडस्ट्री, टेलीकॉम सैचुरेट हो चुकी है, कौन सी इंडस्ट्री आपको लग रहा है जिसमें भविष्य है? आपके पास अगर आपका बेटा या बेटी आए या भतीजा भतीजी कजन वजन आए और वो पूछे भैया कौन सी मैं ट्वेल्थ पास कर ली तो कौन सी इंडस्ट्री में जाऊं, दिल से बताना, क्या आप उसको बता पाते हो कि तू ये कर ले, इसमें बहुत स्कोप है?
आज के टाइम पे कोई नहीं बता सकता कौन से कोर्स में स्कोप है, है ही नहीं स्कोप। हाँ, डॉक्टर में स्कोप लग रहा होगा आपको, क्योंकि अभी कोविड चल रहा है, तो डॉक्टर बना के देख लो, दो करोड़ रुपए लगते हैं डॉक्टर में, और सरकारी सीट में सत्तर लाख रुपए हो चुका है अभी। सत्तर लाख रुपए भी तो चाहिए डॉक्टर बनाने के लिए, और वो सत्तर लाख रुपया उसका है जो गवर्नमेंट का नेशनल लेवल पे एग्जाम पास करेगा, और प्राइवेट हॉस्पिटल में तो तीन चार करोड़ रुपया लगेगा आपका। अब तीन करोड़ रुपए भी तो होने चाहिए भाई साहब डॉक्टर बनने के लिए, उसमें भविष्य मानता हूं। और भविष्य भी क्या, एमबीबीएस डॉक्टर पचास हजार रुपए की तनख्वाह, एमबीबीएस फिर एमडी फिर एमसीएच, उसके बाद में जाके जब डॉक्टर पैंतीस छत्तीस साल का हो जाता तब जाके तो कमाना चालू करता है अपनी क्लिनिक वगैरह में। अरे भाई समझो आप, रियलिटी समझो मेरे दोस्त, हमारे माँ बाप बहुत अच्छे दौर में जी चुके हैं। उनके दौर में जो था, दसवीं कोई अगर पास कर ले तो घर पे आके फौजी पुलिस वाले पकड़ के लेके जाया करते कि चल वहां पे हमारे यहाँ नौकरी कर। मेरे आप सोच लो, अपने दादा से पूछना आप स्टोरी, गांव में आए होंगे उनको पकड़ने के लिए कि यहाँ पे यहाँ पे भाई जवान जवान लड़के चलो फौज में भर्ती हो। आज उसी फौज की भर्ती के लिए न जाने कितने लोग लाखों रुपए लिए बैठे हैं, सिफारिश ढूंढ रहे हैं, लेकिन भर्ती नहीं हो पा रहे। सोचो आज ये हालत है, और बीस साल बाद क्या हालत होगी, पांच साल बाद तो और गंदी हालत होने वाली है, क्योंकि पहले तो औद्योगिक युग था, इंडस्ट्रियलाइजेशन युग था, अभी बीच में कंप्यूटर वाला युग आया। तो जब औद्योगिक युग आया तो जो पहले सौ लोग काम करते थे तो भाई उसमें सौ में से नब्बे हटा दिए, दस बचे। अब कंप्यूटर आया, दस में से पांच बचे। अब ये ऑटोमोबाइल सॉरी रोबोटिक्स आ रहे हैं अभी, ऑटोमेटिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रहा है, पांच में से एक आदमी बचेगा बस, सारे बेरोजगार हो जाएं। क्या करेंगे बताओ आप मेरे को। और मैं आपको डरा नहीं रहा हूं दोस्त, मैं आपको सच्चाई से अवगत करा रहा हूं। सच्चाई जानना जरूरी है कि होगा क्या भविष्य में। अपने आप होता रहे मेरे साथ जिंदगी में। एक टाइप के लोग ये भी हैं कि जो होगा ऊपर वाला देगा। एक कुछ ऐसे भी होते हैं कि ऊपर वाला वही देता है जो कर्म हम करते हैं, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण कह के चले गए हैं द्वापर युग में, भाई सबसे पहले सतयुग था, फिर त्रेता युग आया, फिर द्वापर युग आया। तो ये बात तो त्रेता युग की है, सतयुग की है कि सब कुछ ऊपर वाला करेगा। लेकिन द्वापर युग में तो भगवान श्री कृष्ण ये पढ़ा के चले गए हैं गीता में कृष्ण को, अर्जुन को भी, कि भाई जैसा तेरा कर्म होगा वैसे ही तेरे फल मिलेंगे, जैसा तेरा कर्म होगा तो कर्म करो मेरे दोस्त, ऊपर वाले के हाथ में कुछ नहीं है, आपके ही हाथ में आपकी जिंदगी है, ऊपर वाला कुछ नहीं करेगा। अरे आज से बीस साल पहले तो आप में से न जाने कितने लोग मामा बुआ के यहाँ पढ़े होंगे। आज मामा बुआ की हालत बहुत टाइट है, किसको पढ़ाएंगे? पहले तो आठ आठ दस नौ नौ बच्चे, दस दस बच्चे हो जाते थे, सब पढ़ जाते थे, सब पल जाते थे कुल मिला के। आज दो बच्चे पालने में मुश्किल हो रहा है, स्कूल की फीस नहीं भरी जा रही है एक बच्चे की। अरे बहुत हालत टाइट है यार, समझो। फालतू के ये जो इन सब चीजों मत पढ़ो यार, अपनी जिंदगी में सफल हो, सबसे बड़ी बात सफल होना है।
नेटवर्क मार्केटिंग, ये देखो पंद्रहवें रैंक पे थी 2019 में नेटवर्क मार्केटिंग, पंद्रहवें रैंक पे, पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूं मैं, और 12.1% की रेट से ये इकोनॉमिक टाइम्स का डेटा दे रहा हूं मैं आपको, मैं हवाइयां नहीं मार रहा हूं दोस्त। आपका दोस्त जो आया होगा ना आपको नेटवर्क मार्केटिंग जाने, बेकार काम है, ये तो कुछ होता ही नहीं है, लोग जोड़ने पड़ते हैं, तो ऐसा कुछ बोला होगा, उसका अकाउंट खोल के देख लेना, वो तो ख्याल दे रहा है अपना, सच्चाई तो मैं बता रहा हूं आपको दोस्त, तथ्यों के साथ में। पंद्रहवें रैंक पे था पूरे वर्ल्ड में इंडिया। और सुनो इसकी, इनकी सुनो, इनका नाम मिस्टर अमिताभ कांत। ये कौन आदमी है? ये सीईओ है नीति आयोग के। अब ये है कौन? वैसे तो ये आईएएस ऑफिसर हैं अमिताभ कांत जो हैं, आईएएस ऑफिसर 1980 में बन गए थे, और अभी जून 2019 में ये सीईओ है नीति आयोग के। और नीति एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है जो भारत की इकोनॉमिक डेवलपमेंट को ग्रो होने में मदद करता है। एक आईएएस ऑफिसर क्या कह रहा है डायरेक्ट सेलिंग को लेकर, जरा इनकी सुनो।
The direct selling industry is, adds hugely to economic activity.
रुको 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 रुको, सॉरी क्लिक हो गया।
The direct selling industry is, adds hugely to economic activity. It uh, is a major driver of India's growth.
क्या बोला इन्होंने? It is a major driver of India's growth. ये भारत की ग्रोथ का one of the major driver है। और ये बात कौन कह रहा है? एक आईएएस ऑफिसर जो भारत की आज के समय पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जो संस्था है उसका हेड है। ये आपका बनियान फटा दोस्त नहीं है। इसकी सलाह मानो, जिसकी सलाह मानोगे वैसे ही बनोगे। अब आगे सुनना इनकी बात, होश उड़ जाएंगे। ये युवा के बारे में जो बात बोलेंगे।
Two ways. One is to push manufacturing. You have to reap this advantage. It can be a huge nightmare as well if you are not able to create jobs. So if you have to create jobs, there are only two ways. One is to push manufacturing in a very big way, and the other is to push direct selling.
इन्होंने क्या बोला कि भारत में जो है ये अब युवा बढ़ता जा रहा है। 2040 में युवा भारत नंबर वन युवाओं का देश होगा, यूथ का देश होगा। और यूथ को क्या चाहिए? यूथ को तो रोजगार चाहिए यार। अब रोजगार देने के इन्होंने दो तरीके बताए, या तो मैन्युफैक्चरिंग को बहुत बड़े स्केल पे करो, बहुत बड़े लेवल पे करो, या दूसरा तरीका क्या बताया, डायरेक्ट सेलिंग करो। किसने बोली ये बात? एक आईएएस ऑफिसर ने। चाय की टपरी पे पंजाब केसरी पढ़ते हुए फटी बनियान वाले किसी चच्चा ने नहीं बोली जिसकी चप्पल भी जुड़ी जुड़ के आई है।
उसने नहीं बोली ये बात। आप एक, आपको बात बताऊं, आप ना कहीं भी जाओ, किसी भी आदमी से किसी भी एरिया का पूछ लो, इंडिया वालों की एक खास बात होती है, कुछ ना कुछ तो बता ही देंगे। कसम से बता रहा हूं, आप अपने दोस्त से पूछ लो, आप अपने दोस्त से कुछ भी पूछ लो, कुछ ना कुछ तो बताएगा आपको। कभी ये नहीं कहेगा मुझे नहीं पता, क्योंकि उससे लगता है कि उसका अहम कम हो जाएगा। अब जाके आप नेटवर्क मार्केटिंग अगर किसी से सलाह लोगे ना कि करूं कि ना करूं, कुछ ना कुछ तो जरूर बोलेगा, और जो बोलेगा नेगेटिव बोलेगा। क्योंकि इंडिया ना एक केकड़ों का देश है कुल मिला के। केकड़े कैसे होते हैं, अगर उनको आप किसी पतीले में डाल दो ना तो सारे केकड़े उस पतीले मर जाते। पता है क्यों? जैसे एक केकड़ा ऊपर चढ़ने को होता है ना, तो दूसरा केकड़ा उसकी टांग पकड़े खींच लेता है। सारे केकड़े, ये केकड़ों का एक्सपेरिमेंट हुआ था, आप यूट्यूब पे भी सर्च कर लेना। ये केकड़ों का एक्सपेरिमेंट है कि अगर आप उसको एक पतीले में डाल दोगे ना, चाहे कम हाइट हो उस पतीले की, लेकिन निकल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि एक दूसरे को खींचते रहते हैं वो। तो हमारा देश भी ऐसे ही हो रखा है आज के टाइम पे, क्योंकि हमारे देश का तो जो नेशनल गेम जो हमारे देश ने इजाद किया है जो गेम, वो तो खुद कबड्डी है। कबड्डी में एक दूसरे की टांग ही तो खींचनी होती है <laughs> तो टांग ही खींचते हैं। अरे टांग खींचने की बजाय हाथ खींचो एक दूसरे का, एक दूसरे को आगे बढ़ाओ, एक दूसरे को सफल करो, तभी सफल होंगे हम दोस्त, तभी सफल हो, तभी तो क्रांति आएगी इस देश में, तभी तो वापस सोने की चिड़िया बनेगा ना, तो गुलाम होता जा रहा है, सारे लोग बाहर जाते जा रहे हैं। अमेरिका हमें आज दोबारा से गुलाम बनाने पे लगा हुआ, कैसे? सारा हमारा टैलेंट तो बाहर ले गया, क्योंकि हमारे पैसे ही नहीं कमा पा रहे हैं हमारे यहाँ पे, दोबारा से भूखमरी की तरफ जा रहा है देश। तो मेरे दोस्त, तभी क्रांति आएगी जब हम एक दूसरे को आगे बढ़ाएंगे, तभी ये देश आगे बढ़ेगा, तभी आप आगे बढ़ोगे, और ये चालू होगा सिर्फ आपसे। ये देखो मोदी जी क्या बोल रहे हैं, बेरोजगारी भारत का सबसे चिंताजनक विषय है और डायरेक्ट सेलिंग उसको बचा रही है, मोदी जी की स्टेटमेंट है। और ये देखो इन्होंने बोला कि डूबी हुई इकोनॉमी को जो ऊपर निकालेगा उसमें सबसे जबरदस्त घोड़ा साबित होगा डायरेक्ट सेलिंग। आत्मनिर्भर भारत के तहत बोला था इन्होंने 15 जून को। फिक्की और केपीएमजी क्या है, दो संस्था है। फिक्की बिजनेस देखती है भारत में जितने बिजनेसेस हैं उसका पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर क्या होगा, और केपीएमजी वर्ल्ड की चौथे नंबर की ऑडिट कंपनी है। इन दोनों मिलकर नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर, इंडिया की नेटवर्क मार्केटिंग के ऊपर एक रिपोर्ट तैयार करी, जिस रिपोर्ट में बताया कि 2025 में, देखो मैंने रेड से इसको रेक्टेंगल किया हुआ है कि 2025 में ये इंडस्ट्री 64,500 करोड़ की हो जाएगी इंडिया, इंडिया में। और ये तब बोला गया था जब 2014 में कोरोना नहीं आया था, लेकिन ये जैसे कोविड आया है तो न जाने कितने सारे लोग हमारे साथ में एसोसिएट हो रहे हैं आज के टाइम पे। रोज के न जाने 400-500 लोग एसोसिएट हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं हमारे साथ में कि भैया हमें कर लो, भविष्य दिख नहीं रहा ना, जिनकी नौकरी चलेगी वो भी आ रहे हैं, जिनकी लग नहीं रही वो भी आ रहे हैं, जो तैयारी कर रहे हैं वो भी आ रहे हैं, जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो भी आ रहे हैं, जो नौकरी कर रहे हैं वो भी आ रहे हैं, क्योंकि उनको नौकरी जाने का डर है, जिनकी नौकरी नहीं लगी उनको नौकरी ना लगने का डर है, वो आ रहे हैं। अरे आज के समय पे बहुत गंदा हाल हो रखा है भाई, सारी दुनिया जुड़ती जा रही है। तो 64,500 करोड़ की बजाय ये तो मुझे लग रहा है 1 लाख करोड़ की इंडस्ट्री होगी 2025 में, मात्र 4 साल बाद। भविष्य इसी इंडस्ट्री का है दोस्त।
और उसी रिपोर्ट में बताया गया जो उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सबमिट करी कि डायरेक्ट सेलिंग थोड़ी अलग है फर्जी कंपनियों से। तो उसमें बताया क्या है, लेकिन जिस कंपनी के साथ हम सर काम करते हैं, हम वेरी लकी हैं, we are very extremely very lucky कि हम वेस्टीज मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड के साथ में काम करते हैं। हमारी कंपनी का नाम है Vestige marketing private limited. Vestige एक टोटली इंडियन ब्रांड है और जो कंपनी के मालिक हैं वो तीन मालिक हैं, mister Gautam Bali sir, mister Kanwar Bir sir और mister Deepak Sood sir. Delhi based company है, 2004 में चालू हुई थी, ढाई करोड़ का टर्नओवर था पहले साल का, और लास्ट ईयर का जो टर्नओवर है वो ढाई हजार करोड़ है। हम नंबर वन कंपनी है इंडिया की आज के टाइम पे। और दोस्त पूरे वर्ल्ड की अगर बात करूं तो तीसवां रैंक था 2019-20 में, तीसवां रैंक था 2019-20 में। और अकेली ऐसी इंडियन कंपनी है जो भारत की नेटवर्क मार्केटिंग को बाहर रिप्रेजेंट करते हैं। तो you are very lucky कि आपको वेस्टीज का ये वेबिनार देखने का मौका मिला और उसमें काम करने का मौका मिलेगा। इंडिया के अलावा Vestige Dubai, Oman, Saudi, Bahrain, Bangladesh, Thailand, Ghana, Nepal, Yemen जैसे देशों में है और बहुत जल्दी ही अभी South Africa, Philippines, Malaysia, US से खुलने वाला है। पचहत्तर सौ लोग ऐसे हैं, सेवेंटी फाइव हंड्रेड प्लस लोग ऐसे हैं जो अपनी वेस्टीज से कमाए हुए पैसे से गाड़ी चलाते हैं, और 400 लोग ऐसे हैं जो Audi, Mercedes, BMW, Jaguar, Range Rover, Land Rover जैसी लग्जरी गाड़ियां चलाते हैं। दो करोड़ से ज्यादा परिवार हमारे साथ में वेस्टीज में ऑलरेडी इस समय पे जुड़े हुए हैं, लेकिन चिंता करने की बात नहीं है, दो करोड़ ही जुड़े हैं, एक सौ सैंतीस करोड़ इंडिया की पॉपुलेशन है और पचास हजार बच्चे रोज मैन्युफैक्चर हो रहे हैं। <laughs> आपका उसमें योगदान हो कि ना हो, वो हो रहे हैं पैदा, और लॉकडाउन आने के बाद तो सबसे ज्यादा हो रहे हैं। <laughs> खैर चलो, वो साढ़े तीन सौ ज्यादा हमारे प्रोडक्ट्स हैं और तीन हजार से ज्यादा हमारे आउटलेट्स हैं, तीन हजार से ज्यादा हमारे शोरूम है इंडिया इंडिया में। क्या बनाता है वेस्टीज? वेस्टीज हर वो सामान बनाता है जो आपके घर में यूज होता है। क्या आपके घर में साबुन, तेल, शैम्पू, चाय पत्ती, कॉफी यूज होता है? वेस्टीज बनाता है। क्या आपके घर में hand wash, toilet cleaner, floor cleaner use होता है? वो भी बनाता है। क्या आपके घर में सप्लीमेंट यूज होता है आपके घर में? ना। ये सबसे अहम कैटेगरी है आज के समय की। रीजन क्या है कि भैया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो बोल दिया कि तुम्हारी जान तुम्हारे भरोसे, इम्यूनिटी तेज करो, भैया हमारे पे बेड नहीं है ना ऑक्सीजन है ना हमारे पे कोई इलाज है, तो आपकी इम्यूनिटी ही आपको बचाएगी। और इम्यूनिटी स्ट्रांग करने के लिए सर आज के समय पे आपको सप्लीमेंट्स की बहुत जरूरत है। किसी को अगर कोविड है तो हमारे पांच सप्लीमेंट हैं, वो जरूर दीजिएगा, है ना। करक्यूमिन, स्पाइरुलिना, आंवला और हमारा जो सबसे बड़ी जो चीज है वो है सी बकथॉर्न, राइट। तो ये सप्लीमेंट जरूर दीजिएगा दोस्त, अगर मैं आपको बताऊं बहुत ज्यादा दीजिएगा। और अगर आपको बचना है, इम्यूनिटी स्ट्रांग रखनी है तो भी हमारे सप्लीमेंट खाइएगा। चौथी कैटेगरी एग्रीकल्चर के हमारे प्रोडक्ट्स हैं, मतलब अनइमेजिनेबल प्रोडक्ट्स हैं, मार्वलस प्रोडक्ट हैं। अभी एग्रीकल्चर का टाइम भी आने वाला है।
और मेरी फेवरेट, जो फेवरेट है कैटेगरी, वो पांचवी कैटेगरी है इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ। इलेक्ट्रॉनिक्स में हमारा ना शार्प कंपनी के साथ में टाइप है। शार्प एक जापानीज कंपनी है, जापानीज कंपनी है और उस शार्प कंपनी के तहत हम दो प्रोडक्ट देते हैं, एक एयर प्योरीफायर, एक वाटर प्योरीफायर। एयर प्योरीफायर का मतलब क्या होता है कि हवा को साफ करने की मशीन, वाटर प्योरीफायर का मतलब क्या होता है, पानी साफ करने की मशीन, कुल मिला के। तो जो एयर प्योरीफायर है इसकी जरूरत क्या है, अब इसकी जरूरत आगे है कि नहीं है ये हम आगे बात करेंगे, क्योंकि आपके दिमाग में तो ये ख्याल आ रहा होगा हवा को क्यों साफ करना, हवा तो पोल्यूशन तो घर के बाहर है, घर के अंदर थोड़ी पोल्यूशन है। तो ये भी अभी अब की मिथ तोड़ूँगा मैं। छठा हमारा जो कैटेगरी है वो लेडीज का कैटेगरी है और सेवेंथ कैटेगरी है हमारी प्रीमियम स्किन केयर। तो अब एयर प्योरीफायर पे दोबारा चलते हैं। अभी मैंने गूगल किया यही चीज कि घर में पोल्यूशन ज्यादा है कि बाहर पोल्यूशन ज्यादा है, तो निकल के आया कि घर के अंदर दो से पांच गुना पोल्यूशन ज्यादा है एज कंपेयर टू आउटसाइड। आपके घर में पोल्यूशन ज्यादा है बाहर से कंपेयर करें तो। ये देखो ईपीए की रिपोर्ट। और कितने लोग पोल्यूशन से मरते हैं पता है इंडिया में एक साल में? Deaths due to air pollution in India, मैंने गूगल किया दोस्त, निकल के आया चौथे नंबर का कारण है मौत का ये इंडिया में, और पचास लाख लोगों की जान लेके मरता है। सोचो आप, राइट। ये देखिए दोस्त, सोलह लाख लोग इंडोर एयर पोल्यूशन से, घर के पोल्यूशन से मरते हैं हर साल। अभी एक चीज और है, अभी बोला गया कि घर में भी मास्क लगाओ क्योंकि ये तो हवा में फैल रहा है कोरोना। तो आप बोलोगे कोरोना का एयर प्योरीफायर से क्या लेना देना? भाई कोरोना का एयर प्योरीफायर से क्या लेना देना? बिल्कुल लेना देना, क्योंकि हमारा अकेला ऐसा एयर प्योरीफायर है सर पूरे वर्ल्ड में जिसके अंदर प्लाज्मा क्लस्टर आयन टेक्नोलॉजी है, जो ये क्लेम करती है और जो मानती है और जो ये इन्होंने प्रूव भी कर दिया कि हवा में फैले हुए कोरोना वायरस को हम मार देते हैं। ये air purifier, air purifier corona virus को मार देता अगर आप इसी को किसी कमरे में लगा दें। बीस एयर प्योरीफायर देखिए सर हमसे सफदरजंग हॉस्पिटल ने लिए, कहां लगाने के लिए? Dedicated to COVID nineteen isolation facility Safdarjung hospital from Sharp business system India private limited. Corona के मरीजों के पास लगाने के लिए, उनके कमरे में लगाने के लिए। ये देखो पुणे हॉस्पिटल ने कितने एयर प्योरीफायर खरीदे, महाराष्ट्र पुलिस ने एयर प्योरीफायर खरीदे। ये देखिए, अब जब ये खरीद रहे थे ना, जो हम क्लेम कर रहे थे, इस क्लेम का जो है नागासाकी यूनिवर्सिटी ने करा क्या, हमारे क्लेम को चेक करने के लिए कि हम सही भी कह रहे हैं कि गलत कह रहे हैं कि कोरोना वायरस को मारता है कि नहीं मारता, तो शार्प के इस एयर प्योरीफायर के ऊपर रिसर्च किया और उस रिसर्च के टेस्टिंग रिजल्ट क्या निकल के आए कि ये जो एयर प्योरीफायर है मात्र तीस सेकंड अगर किसी रूम में लगा दो आप, तो उस रूम के 91.3% कोरोना वायरस को ये तीस सेकंड में मार देता है, मात्र मात्र तीस सेकंड में।
किन्होंने रिसर्च कंडक्ट करी? ये सारे प्रोफेसर थे सर, सारे प्रोफेसर थे नागासाकी यूनिवर्सिटी के। और टेक्नोलॉजी में सर आप जापान को मात कभी नहीं दे सकते हो, टेक्नोलॉजी का बाप है Japan, right. Air purifier and Covid in news, आज के समय पे आप देखो, आप टाइप करना एयर प्यूरिफायर एंड कोविड तो निकल के आएगी बहुत सारी न्यूज। और देखो सबसे बड़ी चीज क्या है कि आज के समय पे राम मनोहर लोहिया ने 200 एयर प्यूरिफायर लगाए अपने उधर। नीचे देखो अंडरलाइन किया हुआ मैंने, लीलावती हॉस्पिटल, नानावती हॉस्पिटल, मेडिसिटी, इन हॉस्पिटलों को समझ में आ रही है एयर प्यूरिफायर की जरूरत, अपने को नहीं आ रही। ये देखो कोविड प्रोटेक्टेड फैमिलीज, जिन फैमिलीज ने कोविड हमारे से लिया, ये कोविड प्रोटेक्शन लिया, एयर प्यूरिफायर लिया, तो ये देखो सर सारे वो परिवार हैं जिन्होंने हमसे एयर प्यूरिफायर खरीदा, ये सारे वो परिवार हैं जिन्होंने हमसे एयर प्यूरिफायर खरीदा। तो ध्यान से देखो इन परिवारों को, इन्होंने अपने परिवार को प्रोटेक्ट किया। तो अब बताते हैं कि एयर प्यूरिफायर लेना क्यों है या वेस्टीज से सामान लेना क्यों है, घर का राशन लेना क्यों है। तो छह कारण है दोस्त आपको वेस्टीज से सामान खरीदने के। कारण नंबर एक कि आप जब बाहर परचून की दुकान से सामान लेते हो या बिग बाजार सामान लेते हो तो आपको एमआरपी पे सामान मिलता है, लेकिन वेस्टीज से आपको सर एमआरपी से 10 से 20% ऑफ पे सामान मिलेगा। दूसरा फायदा क्या है कि आपको कैशबैक मिलता है 5 से 11% का, जितना आपका बिल बनेगा उससे 5 से 11% आपको कैशबैक मिलेगा। तीसरा फायदा क्या है, जब भी आप खरीदने जाएंगे कुछ तो आपको 200 से 400 रुपए के प्रोडक्ट फ्री मिलेंगे। चौथा फायदा क्या है, 100% मनी बैक गारंटी पॉलिसी है कि आपको अगर प्रोडक्ट पसंद नहीं आते तो आप अपना प्रोडक्ट वापस करके सामान, अपना पैसा वापस ले सकते हो। पांचवा फायदा क्या है, लकी ड्रॉ निकलता है हर महीने, जिसमें टीवी और अपना क्या नाम है माइक्रोवेव, लैपटॉप ऐसे लकी ड्रॉ में निकलते हैं। और छठा फायदा पूरे ब्रह्मांड में कोई नहीं देता आपको। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि आप परचून की दुकान पे गए जिससे आप पिछले 3 साल से सामान खरीदते हैं अपने घर का राशन, और आप ले पर्ची दी और 4000 रुपए का 3000 रुपए का बिल बना, और आपके उस परचून की दुकान वाले ने बोला सर आप हमसे पिछले 3 साल से सामान खरीद रहे हैं, आपके लिए इसलिए हमने आज का ये सामान जो है टोटली फ्री कर दिया, आप जाओ। कभी ऐसा हुआ? कभी नहीं हुआ और ना कभी होगा। लेकिन वेस्टीज उसी समय पे बोलती है कि आप मेरे से मात्र 4 महीने 3000 रुपए का सामान खरीद लो, आप पांचों महीने 2500 रुपए का सामान फ्री ले जाओ मेरे से। गजब बात है दोस्त कि आज तक कोई नहीं करता आया, वेस्टीज कर रही है। और सबसे बड़ी चीज क्या है कि अगर आप इसी वेबिनार में कल परसों जो है अपने किसी जानने वाले को बुलाते हो और 30 तारीख तक आप 6 लोगों को मात्र 3000 रुपए का सामान आपके कहने पे ले लें, अगर वो लोग अपनी दुकान बदल लें वो लोग, तो सर आपको 2500 रुपए का एक वाउचर कूपन और मिलेगा।
तो पाँच हज़ार रुपए आप ऐसे कर सकते हो, सिंपल सिंपल सी बात, पाँच हज़ार रुपए का सामान। और क्या फ़ायदा है कि नौ तरीके की इनकम आती है, जिसमें लीडरशिप ओवरराइडिंग बोनस है, ट्रैवल फंड है, कार फंड से आप अपनी गाड़ी खरीद सकते हो, हाउस फंड से घर खरीद सकते हो, ट्रैवल फंड से घूमने जा सकते हो। देखो वेस्टीज कहाँ कहाँ घुमा के लाया, Scotland, London, Hong Kong, Tashkent, Macau, Dubai, Switzerland, Malaysia, Amsterdam, Paris, Beijing, Russia, Bali, Turkey, Australia, Abu Dhabi, Phuket, Thailand, इन देशों में घुमाया है लोगों को यार। और कार फंड से देखो इन लोगों ने गाड़ियाँ ली हैं, ये सारे लोग वेस्टीज के लोग हैं। और हाउस फंड से देखो लोगों ने अपने घर खरीदे हैं। तो मैं कुछ ऐसे लोगों से आपको मिलवाता हूँ जिन्होंने हमारे साथ अभी एक दो तीन पाँच दस पंद्रह बीस महीने पहले जो है काम चालू करा। खैर बीस तो मुझे नहीं हुए, अठारह महीने हुए तो उन्होंने काम चालू करा और आज वो कितना कमा रहे हैं वेस्टीज से पर मंथ। तो बात करते हैं अप्रैल मंथ के पे आउट की बात करेंगे। तो सर इनका नाम है मिस्टर आशीष वालिया। इनका दूसरे महीने का जो पे आउट है, पंजाब से बिलोंग करते हैं, दूसरे महीने का पे आउट इनका है सर छब्बीस हजार चार सौ इकतालीस रुपए। इनसे मिलिए संतोष कुमार, एमआर है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव और पार्ट टाइम में हमारे साथ बिजनेस को बिल्ड कर रहे हैं और सत्ताईस हजार तीन सौ बीस रुपए का इनका पिछले महीने का पे आउट है। मिलिए प्रतिभा एंड अर्पित जी से। अर्पित जी मुंबई में जॉब करते हैं, प्रतिभा जी जो है वो हाउस वाइफ हैं और इनका पिछले महीने का पे आउट है बत्तीस हजार नौ सौ उनतीस रुपए। शिवम जो कि एक मॉल में जॉब करता था लड़का, ऐसी मॉल बॉय था, और आज पिछले महीने का इनका जो पे आउट है चौंतीस हजार आठ सौ नब्बे रुपए का पे आउट है शिवम का। तो मिलते हैं राकेश यादव जी से। राकेश यादव जी ने चमत्कार किया है दोस्त, अप्रैल मंथ का जो इनका पे आउट है वो उनतालीस हजार दो सौ अड़तीस रुपए है। मिलिए सुरेंद्र कुमार से। सुरेंद्र कुमार भी मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव थे, अभी भी हैं खैर, और अभी जो इनका पिछले मंथ का जो पार्ट टाइम इनकम है वो बयालीस हजार आठ सौ रुपए का है। मिलिए मिस्टर प्रशांत राजपूत से। उन्नीस साल का ये लड़का चमत्कार करके रखा हुआ है यार इसने, कभी आईफोन 11 खरीदता है तो कभी मैकबुक पचासी हजार रुपया खरीद लेता है। तो प्रशांत ने यार उन्नीस साल की उम्र में पैंतालीस हजार नौ सौ नवासी, मतलब छियालीस हजार रुपए बोल लो यार, छियालीस हजार रुपए कमाए हैं पिछले महीने की बात करूँ तो, और उन्नीस साल की उम्र स्टूडेंट होते हुए, सबसे बड़ी बात है स्टूडेंट होते हुए। अरे दोस्त आज के समय पे तीन साल इंजीनियर अगर नौकरी कर ले तो छियालीस हजार रुपए तनख्वाह नहीं हो रही उसकी, और ये देखो मात्र दो पाँच महीने काम करके उन्नीस साल का लड़का कमा रहा है, मोबाइल के सामने बैठ के, घर से एक ना दिन पैर बाहर रखे बिना अपना कर रहा है, और घर पे पढ़ भी रहा होगा अपना। मिलिए सूरज कपूर से, जो कि हरियाणा सिरसा से बिलोंग करते हैं। पिछले महीने का पे आउट है बावन हजार पांच सौ तरतालीस, और जान के हैरान हो जाएँगे इसकी एज मात्र इक्कीस साल है। इक्कीस साल है, ये एक स्कूल में म्यूजिक टीचर लगा, नौ हजार रुपए इसकी तनख्वाह थी, और पिछले महीने का इसका पे आउट है बावन हजार पांच सौ तरतालीस रुपए। गजब यार, नौ हजार म्यूजिक टीचर, आठ घंटे नौकरी, और आज बावन हजार रुपए कमा रहे महीने के। मिलिए दो जबरदस्त डायनेमिक पंजाब की पर्सनालिटी। पंजाब तो आए दो Jat, Baljinder Singh and Inderjeet Singh. Last month का इनका जो पे आउट है दोस्त वो है उनसठ हजार चार सौ अट्ठाईस, लगभग साठ हजार रुपए। इंजीनियर है दोनों और खेती किया करते थे अपने पापा के साथ में, क्यों नौकरी से तो इतना कमा नहीं पा रहे थे, तो काम चालू किया और देखो आज साठ हजार रुपए कमा रहे हैं। मिलिए शिवा मिश्रा से। शिवा मिश्रा जी बरेली से बिलोंग करते हैं मेरी टीम में और मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं ल्यूपिन में। ल्यूपिन में ये कंट्री के टॉप थ्री परफॉर्मर में रहते हैं अपनी नौकरी में। और यहाँ पे सर अगर बात करूं तो लास्ट मंथ का पे आउट है सेवेंटी फोर थाउजेंड अप्रॉक्स और पिछले दो महीने की अर्निंग है डेढ़ लाख रुपए अपनी नौकरी के साथ। विद्या से मिली है विद्या कांबले मैम जो है पुणे से बिलोंग करती है, इंजीनियर बाय प्रोफेशन, काइनेटिक जिसकी स्कूटी आती है उस कंपनी में जॉब करती थी पूना में। पैंतीस हजार रुपए इनकी तनख्वाह होती थी जब मेरे से मुलाकात हुई और आज सर महीने का लगभग अठहत्तर हजार रुपया कमाती है महीने का। जगत सिंह बिष्ट जगत के लिए इंस्पिरेशन है। सात हजार रुपए की मात्र फोटोकॉपी की दुकान में नौकरी करने वाला ये शख्स पैंतालीस साल का आज सर सात हजार रुपए की नौकरी से बढ़ के सतासी हजार रुपए पहुंच गया। लेकिन वो कहते हैं कि क्यों पहुंचा? वो कहते हैं कि necessity is the mother of all inventions, necessity is the mother of all invention. अरे जरूरत ही हर चीज का आविष्कार कराती है मेरे दोस्त। पिछले साल जब कोविड में लॉकडाउन लगा तो फोटोकॉपी की दुकान बंद हो गई और इनकी नौकरी चली गई, ऑब्वियसली सात हजार रुपए बंद हो गए। तो मेरे दोस्त इन्होंने ऑनलाइन मेरी टीम में एक लीडर से मुलाकात करी, फेसबुक में मिले और आज सर महीने का ये सात हजार रुपया पिछले बीस साल से कमाने वाला सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी कर चुका है जगत सिंह बिष्ट आज महीने के सतासी हजार रुपए कमाते हैं। जबरदस्त काम करते हैं सर। मिस्टर मनोज चौहान और उनकी वाइफ प्रियांशु, प्रियांशु हाउस वाइफ हैं और मनोज चौहान जो हैं वो जिन्होंने आज होस्टिंग करी थी वो सीनियर मैनेजर हैं डेल कंपनी में। और कितना है इनका लास्ट मंथ का इनकम? अप्रैल मंथ का सर इनका इनकम है 93,425, लगभग पिचानवे हजार रुपए अपनी सवा लाख रुपए की नौकरी के साथ पार्ट टाइम में कमाया। गजब लीडरशिप, गजब इंसान। और मिलवाता हूं एक और डायनेमिक कपल से, power couple of our team, Megha ma'am and Bhupesh Mehra. Megha ma'am teacher हुआ करती थी और भूपेश जी पंद्रह साल के कॉर्पोरेट के इंजीनियर हुआ करते थे। सवा लाख रुपए भूपेश जी की तनख्वाह थी और मेघा मैम की सैलरी जो पैंतीस हजार रुपए थी। और सर आज दोनों फ्री हैं, टेंशन फ्री हैं। एक लाख सैंतीस हजार चार सौ उनचास रुपए का इनका पिछले मंथ का पे आउट है। बात पे आउट की नहीं है, बात उस सोच की है दोस्त जो, जो मैं बताने वाला हूं आपको, जिससे आपके होश उड़ जाएंगे। पंद्रह साल नौकरी करने के बाद भूपेश जी चलाया करते थे स्विफ्ट डिजायर और आज मात्र हमारे साथ ग्यारह महीने वेस्टीज करने के बाद में भूपेश जी चला रहे हैं अपनी self driven Mercedes C class. ये बहुत बड़ी बात है कि पचास लाख रुपए की गाड़ी जो ये चला रहे हैं आज के समय पे। तो amazing work, amazing leadership, amazing amazing and amazing power couple. मिलवाता हूं मैं एक और इमोर्टल इंसान से। इमोर्टल मतलब कि अजर है, जो अमर है। मिस्टर सुनील कुमार सिंघा, इनको मैं अमर क्यों बोलता हूं हर बार जब भी इनसे मैं मुखातिब करवाता हूं, क्योंकि ये आदमी के जीवन में इतना बुरा दौर था एक समय के ये सुसाइड करने वाले थे। जब पिछली मार्च को मैं इनसे मिला तो एक कॉन्ट्रैक्टर थे और कर्जे में इतने डूब गए थे कि उड़ीसा के रहने वाले मिस्टर सुनील कुमार सिंघा ने सुसाइड करने का सोचा और मैंने इनको भरोसा दिलाया कि सुनील सर आप सिर्फ मेरे ऊपर भरोसा करिए और मात्र मुझे दो चार महीने दीजिए, और उन्होंने मुझे दो चार महीने दिए। और सर आज पिछले महीने का जो इनका पे आउट है वो एक लाख चालीस हजार रुपए। और बात एक लाख चालीस हजार रुपए की नहीं है, बात है कि आज ये इंसान सुसाइड करने की सोच रखने वाला इंसान आज न जाने कितने लोग के लिए इंस्पिरेशन बन चुके हैं। जबरदस्त सुनील कुमार सिंघा जी। एक और कपल से मिलवाता हूं मैं आपको जिनका नाम है अलीप्रू मारमा और विनोद रे। अलीप्रू जी जो हैं वो बांग्लादेश से बिलोंग करती हैं और विनोद जी जो हैं वो बिहार से बिलोंग करते हैं। अलीप्रू जी जो हैं वो छोटी सी जॉब किया करती थी पंद्रह बीस हजार रुपए की, और विनोद जो है वो वेटर हुआ करते थे आज से साढ़े तीन साल पहले रेडिसन ब्लू होटल फरीदाबाद में। आप जाके चेक कर सकते हैं। तो वहां पे विनोद रे वेटर थे और वेटर एक ने सोची कि मैं बड़ा आदमी बनूंगा, जैसे कि अंबानी ने सोची पेट्रोल पंप पे काम करते हुए कि अब मैं तेल नहीं भरूंगा, मैं बड़ा आदमी बनूंगा। तो वैसे विनोद रे ने सोची कि भैया मैं वेटर नहीं रहूंगा, मैं भी बड़ा आदमी बनूंगा। तो दिसंबर में कमाया एक लाख रुपए और दोस्त अप्रैल की इनकम है एक लाख चौरानवे हजार सात सौ अड़तालीस रुपए। अमेजिंग पे आउट है, अमेजिंग ग्रोथ है, सुपर्ब ग्रोथ है, सुपर्ब लीडरशिप है। और last but not the least मिलवाता हूं आपको मैं शिवानी एंड हिमांशु से, एक software couple, software engineer couple. दोनों जबरदस्त इंजीनियर हुआ करते थे। एक विप्रो में जॉब करते थे हिमांशु और आईबीएम में जॉब करती थी शिवानी। ऐसा नहीं था कि अपने कॉर्पोरेट लाइफ में सक्सेसफुल नहीं थे ये लोग, सक्सेसफुल थे, ऑलरेडी जॉब पे थे। जो एक मिडिल क्लास लोगों का सपना होता है वो ये ऑलरेडी वो लाइफ जी रहे थे। एक नॉर्मल सी जिंदगी, एक नॉर्मल सी गाड़ी, एक नॉर्मल सा परिवार, सब कुछ नॉर्मल, बढ़िया जो चलता है वही था। लेकिन इनका भी दिमाग घूमा और ये हमारे साथ में वेस्टीज में आए और मात्र अठारह महीने की जर्नी देखिएगा दोस्त इस पावर कपल की कि दो लाख अड़तीस हजार दो सौ अस्सी रुपए का इनका अप्रैल का पे आउट है और इतने जबरदस्त तरीके से इस बिजनेस को बिल्ड कर रहे हैं, इतनी शानदार लीडरशिप है, इतने शानदार तरीके से इस काम को बिल्ड कर रहे हैं दोस्त कि अमेजिंग रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो मैं सैल्यूट करता हूं इनको और सब लोगों ने अपनी जॉब छोड़ दी है। मैं आपको बता दूं सब लोग अपना जॉब को त्याग के बैठ गए हैं। क्यों? अब आप बोलेंगे जॉब की त्यागी, जॉब की छोड़ी। अरे भैया जॉब करता क्यों है आदमी? पैसा कमाने के लिए। तो पैसा जब यहां से आ रहा है तो क्या क्या करेंगे किसी की जी हजूरी है? अरे आप भी नहीं करना चाह रहे यार। आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो दिल से चाहते हैं कि नौकरी करें? अरे आपको नौकरी से प्यार नहीं है दोस्त, सैलरी से प्यार है। तो जबरदस्त है यार शिवानी और हिमांशु का ग्रोथ। मिलवाता हूं मेरे आपसे, ये मैं हूं, मेरा ये आठ लाख तैंतीस हजार नौ सौ चौबीस रुपए का अप्रैल मंथ का पे आउट है। मेरा नाम Sandeep Narwal है और इस कंपनी में as a DCD youth icon भी हूं।
मेरे mentor mister Gaurav Bhatia sir, जिनका मार्च का पे आउट तेरह लाख अड़तीस हजार तीन सौ पचपन रुपए था। कौन है मिस्टर गौरव भाटिया? यमुनानगर हरियाणा से बिलोंग करते हैं, मेरे अपलाइन है इस बिजनेस में, मेरे मेंटोर हैं जिन्होंने मुझे इस बिजनेस के बारे में समझाया, बताया, इंट्रोड्यूस किया। और इंजीनियर हुआ करते थे, कभी एक लाख रुपए की तनख्वाह थी, अपनी एक लाख रुपए की तनख्वाह को भी छोड़ा और सर आज साढ़े तेरह लाख रुपए लगभग महीने के कमाते हैं मिस्टर गौरव भाटिया सर। मिलते एक अंधे आदमी से, सोचिए एक नेत्रहीन व्यक्ति जो आत्महत्या करने जा रहे थे, वेस्टीज में ज्वाइन किए और आज ढाई लाख रुपए महीने कमा रहे। दोस्त, एक अंधा आदमी जिसकी आंखें नहीं है, एक गूंगा बहरा आदमी जो बोल और सुन नहीं सकता, डेढ़ लाख रुपए कमाता है। एक ऐसा आदमी जो व्हील चेयर पे मिस्टर बाबा गरी मांझी पंद्रह लाख रुपए कमाते हैं महीने के। पैरों वाले इंसान इस इंसान के आगे खड़े नहीं हो सकते और ये अपने पैरों पे नहीं खड़े हो सकते। सोचो कितनी बड़ी कॉन्ट्रेरी है ये, अजीब सी बात है यार, हैं। और इनसे मिलिए मिस्टर मोहम्मद मोइन से, अंगूठा छाप आदमी है, लाल किले के बाहर शर्ट भी, शर्ट बेचा करते थे, चद्दर बिछा के, और आज महीने का सर पांच लाख रुपए कमाते हैं, बीएमडब्ल्यू एक्स वन गाड़ी चलाते हैं मिस्टर मोहम्मद मोइन। इनका ड्राइवर ग्रेजुएट है जो इनके लिए मोबाइल चलाता है। सोचने वाली बात है। अरे जब ये कर सकते हैं तो मैं और आप क्यों नहीं कर सकते दोस्त? अंधा, गूंगा, बहरा, व्हील चेयर वाला आदमी, अनपढ़ आदमी कर सकता है, तो आपके पास क्या बहाना बचा रहा है? अगला पे आउट आपका हो सकता है मेरे दोस्त, अगला पे आउट आपका हो सकता है, अगला पोस्टर आपका लग सकता है। यहाँ पे करना क्या है, सोच ही तो बदलनी है। और सोच बदलने का नतीजा ये है कि 2015 में भी मैं था और ये 2020 में भी मैं हूं। ये 2000, हाँ, 2015 में भी मैं ही था और ये 2020 में भी मैं ही हूं। मेरे दोस्त, ये मैं ही हूं। वो गाना नहीं है एक, मैं वही दर्पण वही, न जाने रे क्या हुआ, लागे सब नया नया। तो सब नया नया हो गया, मैं तो इंसान ही वो हूं। लेकिन दोस्त जब सोचो, ये 2015 वाला जब ये शख्स, ये जो दिख रहा है आपको आतंकवादी सा, इसने जब एक करोड़पति आदमी बनने की सोची और ये बन सकता है, तो मेरे दोस्त आप क्यों नहीं बन सकते? मैं आपसे सिंपल सा एक सवाल करता हूं, आप भी, आप तो इससे अच्छे लगते हो अभी। तो मेरे दोस्त मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहूंगा लास्ट में कि 2014 में देखो मेरे पास में बाइक होती थी, 2016 में मैंने महिंद्रा स्कॉर्पियो गाड़ी ली, 2017 में 27 साल की उम्र में मैंने ऑडी क्यू फाइव गाड़ी ली, 2019 में मैंने अपनी वाइफ को आई ट्वेंटी गाड़ी गिफ्ट करी, और अभी 17 नवंबर 2020 को मैंने मर्सिडीज जीएलसी गाड़ी खरीदी। ये मेरे गांव का घर होता था दोस्त, और ये मैंने विला खरीदा, और एक अभी नोएडा में मैंने एक करोड़ चौंतीस लाख रुपए का घर भी, फ्लैट भी लिया है। मैं आपको बता दूं अभी इस कंपनी का मैं एज ए यूथ आइकन हूं, और नेटवर्क मार्केटिंग ने मुझे क्या दिया, नेटवर्क मार्केटिंग ने मुझे सब कुछ दिया, देख सकते हैं जो आप तस्वीरों में। और मेरी सबसे बड़ी लाइफ की अचीवमेंट, मैं, मेरी अचीवमेंट नहीं है ये अचीवमेंट, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी अचीवमेंट नहीं है जो अभी आपने फोटो में इतनी सारी गाड़ियां और घर देखे। मेरी जिंदगी की अचीवमेंट सबसे बड़ी ये है कि मेरी टीम में एक कपल ऐसा है जो मर्सिडीज चलाता है, और एक कपल ऐसा और है शिवानी और हिमांशु, जो अभी जून में जो है 25 जून को अपनी पहली सालगिरह पे मर्सिडीज खरीदने वाला है। अरे आप अकेले अपनी वजह से सफल हो रहे हो तो क्या फायदा दोस्त, अपने लिए तो जानवर भी खाना ढूंढ लेते हैं। बात तो यह है कि आपके शब्दों से, आपके काम से कोई दूसरा आदमी अगर सफल हो, वो है असली मानवता और सफलता। भूल जाओ सारे बहाने और बस एक बात याद रखो दोस्त, क्या आप ये काम कर सकते हो, you are capable.
लेकिन देखो यार, कोई तो एक ऐसा मैजिशियन होगा, जादूगर होगा, जो इस सारी सफलता के पीछे होगा, जो जादू कर रहा है। मिलवाते हैं उनका नाम मिसेस sonu sharma sir. sonu sharma sir कौन है? कॉर्पोरेट ट्रेनर हैं और आज के टाइम पे 100 कॉर्पोरेट के लिए ट्रेनिंग करते हैं सर। कौन कौन सी कॉर्पोरेट? आईसीआईसीआई, टाटा, ल्यूमिनस, बजाज, एजीएस, है ना, BNI, HP, SBI, Louis Philippe, Zodiac, इन सब के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। देखो lieutenant general, major general, IAS officer, CM तक लोग इनको सुनने आते हैं दोस्त। इनका सोलह महीने का पे आउट है, रिकॉर्ड ब्रेकिंग पे आउट, बत्तीस लाख उनासी हजार नौ सौ बारह रुपए का पे आउट है सर इनका सोलहवें महीने का। सोचो। और गाड़ी कौन सी चलाते हैं? जो अमिताभ बच्चन चलाते हैं, जो बॉलीवुड के महानायक के पास में गाड़ी है, मर्सिडीज एस क्लास, पौने दो करोड़ रुपए की वो गाड़ी चलाते हैं डायरेक्ट सेलिंग के महानायक में से sonu sharma sir. लास्ट में बस मैं आपको एक दोस्त, लास्ट में एक ही बात बोलूंगा आप सब लोगों को, जितने भी लोग अभी मुझे सुन रहे हैं, मैं सिर्फ आप लोगों को एक ही बात बोलूंगा। देखो अभी ये मेरा वेबिनार देखने के बाद में दो ही चीजें होंगी कि या तो आप इस काम को करोगे या इस काम को अब नहीं करोगे। मान लेते हैं कि आप इस काम को आज नहीं करते, तो मेरा सवाल आपसे यह है कि कल क्या करोगे? कल क्या करोगे? कुछ है करने को? अच्छा चलो, मुझे एक, मेरा सवाल एक और है आपसे, मुझे ऐसी कोई ऐसी चीज बताओ, है, मुझे कोई ऐसी चीज बताओ जो कल आपने पूरे दिन में की हो, जिसको करने के बाद में आपको लगा कि अगर मैं ये बात, ये काम रोज करूं तो मैं करोड़पति बन सकता हूं। ऐसा कोई काम है आपके पास में जो आपने कल किया हो? चलो आज ऐसा कोई काम करोगे जिससे आपको लगता है कि आप करोड़पति बन सकते हो? है कोई काम? ना। तो ये काम कर लो मेरे दोस्त, क्योंकि आपका दिमाग अभी आपको ना ट्रिक करेगा, आपको बेवकूफ बनाएगा। कैसे? अरे यार ये छोड़ना, कुछ और कर लेंगे, कुछ और करने नहीं देगा, ये भी नहीं करने देगा, कुछ और करेगा नहीं आपका दिमाग ना, मुझे पता है, और ये भी नहीं करने देगा। तो चक्कर क्या होता है दोस्त, उसमें चक्कर ये हो जाता है कि ना तो करने देता है ये काम और ना दूसरा काम करेगा। जिंदगी भर मिडिल क्लास आदमी ही बन के रह जाएंगे हम। तो मेरे दोस्त, आप आज कोई भी बहाना मार के नो डाउट ये बिजनेस को मना कर सकते हो कि यार टाइम नहीं है, पैसे नहीं है, सोच के बताऊंगा, देखूंगा, मम्मी पापा से पूछ लूं, पहले एक दो को रेडी कर लूं, कुछ भी एक बहाना मारो और मत करो ये काम। तीन हजार रुपए बचा लो, तीन हजार रुपए की ज्वाइनिंग है, तीन हजार रुपए बचा लिया आपने। मुझे ये बताओ, तीन हजार रुपए में क्या आप घर खरीद सकते हो, गाड़ी खरीद सकते हो, शादी कर सकते हो, बच्चों को पढ़ा सकते हो? तीन हजार रुपए में क्या कर सकते हो? तीन हजार रुपए में सर कुछ भी नहीं हो सकता। तीन हजार रुपए की वैल्यू ये है कि अगर आज आपकी जेब से गिर जाए ना तीन हजार रुपए, तो एक महीना, दो महीना, तीन महीना याद बचेंगे। अगर चौथे महीने तीन हजार रुपए याद बच रहे हैं ना, तो आपको इस बिजनेस की बहुत ज्यादा जरूरत है। फिर तो तीन हजार रुपए भी अगर आपको याद आ रहे हैं तो बहुत ज्यादा जरूरत है। अब दूसरी चीज क्या है कि मान लेते हैं कि आप ये बिजनेस चालू कर देते हो, है, चालू कर देते हो। तो बुरे से बुरा क्या हो सकता है आपके साथ कि एक भी आदमी आपके साथ नहीं जुड़ा? इससे बुरा कुछ हो सकता है क्या? कुछ हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मान लेते हैं एक भी आदमी नहीं जुड़ा और आपका जो सामान था वो चोरी हो गया। <laughs> तो ना तो कोई आदमी जुड़ रहा है, सामान भी चोरी हो गया, तो तीन हजार रुपए की पत्ती लग गई। तो क्या तीन हजार रुपए की पत्ती, जैसे आपने देखा आइला सामान चोरी हो गया, तो सुसाइड कर लोगे क्या? मतलब क्या कर सकते हो? मैक्सिमम लॉस कितना हुआ आपको? तीन हजार रुपए। और आप सोचो, क्या आपको जेन्युइनली लगता है कि आपके घर से सामान चोरी हो जाएगा? साबुन, तेल, शैम्पू, चाय पत्ती, टॉयलेट क्लीनर को, ये सारी चीज चोरी हो सकती है आपके घर से? ना, नहीं। ये तो नेगेटिव से नेगेटिव बोला मैंने आपको। और आपको लगता है कि सर मैं तो जुड़ जाऊंगा, मेरे से कोई नहीं जुड़ेगा। मन में आ रहा है ना आपके ख्याल? अच्छा, मुझे कैसे पता आपके मन में ख्याल आ रहा है? यही तो चीज आपको जुड़ने से रोक रही है अभी। पता है क्यों? क्योंकि जब मैं ज्वाइन हुआ था ना, मेरे मन में भी ये ख्याल आया था। और जिसने आपको बुलाया है यहाँ पे, जब वो ज्वाइन हो रहे थे, उनके मन में भी यही ख्याल आ रहा था, यार मैं तो जुड़ जाऊंगा, मुझे तो पसंद आ गया, मुझे तो समझ में आया, लेकिन ना मैं किसी को जोड़ नहीं पाऊंगा। सबके मन में ये ख्याल आता है सर, और सब लोग जुड़ते हैं। जब आप अपने दोस्तों को ये बात बोलोगे ना, जुड़ने के बाद में, ज्वाइन होने के बाद, तो वो भी ये बात बोलेंगे कि यार मैं जुड़ तो जाऊं, लेकिन मेरे से ना लोग नहीं जुड़ेंगे, मुझे तो समझ में आ गया बिजनेस। सर ये हर एक आदमी की घर की स्टोरी है, तो टेंशन ना लो, चालू करो इस बिजनेस को। और ये नेगेटिव से नेगेटिव है ना, सामान चोरी होगा और लोग जुड़ते हैं सर। थोड़ा पॉजिटिव सोचो। दो तीन लोगों ने अगर आपके कहने पे घर का सामान बदल लिया तो, मतलब जुड़ गए तो, और उनके दो तीन ज्वाइन हो गए तो, उनके दो तीन ज्वाइन हो गए तो महीने का पांच हजार रुपये आने लग गया तो सोचो सर, पांच हजार रुपये अगर आपको आने लग जाए तो घर थोड़ा ठीक हो जाएगा, दो चार खर्चे निकल सकते हैं। सोचो अगर दस हजार रुपये अगर आपको आए महीने के एक्स्ट्रा, तो आप आपने लगाया क्या है? घर का राशन ही तो खरीद रहे हो, पहले परचून की दुकान से खरीदते थे, वेस्टीज से खरीद रहे हो, एक्स्ट्रा तो कुछ किया ही नहीं खर्चा आपने। सोचो दस हजार रुपये आने लग गए तो कितना अच्छा हो सकता है, बीस हजार आने लग गए तो कोई गाड़ी की ईएमआई निकल सकती है। पॉजिटिव सोचोगे तो ये तो पॉजिटिव होगा ना दोस्त, नेगेटिव सोचने से कोई थोड़ी होता है। नेगेटिव सोच को अपनी जिंदगी से हटा दो, तो नकारात्मक मत सोचिए सर, पॉजिटिव सोचिए, सकारात्मक इंसान बनिए, क्योंकि नकारात्मक आदमी कभी भी जीवन में सफल नहीं होता। सकारात्मक आदमी ही अच्छा सोचने वाला, पॉजिटिव विचार वाला, अच्छी सोच वाला इंसान ही सफल होता है। तो जिसने आपको यहाँ पे बुलाया है तुरंत उसको कॉल करें, या अगर उसका कॉल आए तो उसका कॉल पिक करें और उसके साथ में बिजनेस स्टार्ट करें। बहाने ना मारे। हाँ, अगर कोई सवाल फिर भी बचा है आपका तो उससे जरूर पूछें, बाकी बहाने ना मारें। फोन उठाने, फोन नहीं उठाना, ये, ये छोटे मोटे काम मत करना, ये बच्चे करते हैं कि फोन नहीं उठाऊंगा क्या कर लेगा, इससे कुछ होगा थोड़ी, वो तो किसी और को बुला लेगा कल, रह तो आप ही जाओगे, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो किसी और को बुला लेगा, क्योंकि हमें तो देखो आगे बढ़ना है दोस्त।
हमें तो आगे बढ़ना। भगत सिंह के साथ में कुछ लोग जुड़े थे उस समय पे, कुछ लोग नहीं ज्वाइन हुए थे। तो अगर नहीं ज्वाइन हुए कुछ लोग भगत सिंह की टीम में, पार्टी में आके, तो क्या भगत सिंह ने बम नहीं फेंका था? भगत सिंह ने असेंबली में फिर भी बम फेंका। तो जिसने जो करना वो तो करेगा, आप आओ साथ में तो ठीक, ना हो तो ठीक। तो अगर आप साथ में आओगे, भाई सुखदेव और राजगुरु आए साथ में, बटुकेश्वर दत्त आए साथ में भगत सिंह के, तो ये उनका नाम हुआ, क्योंकि भगत सिंह तो वैसे भी करने वाला था कुछ और कांड। तो मेरे दोस्त आप मेरे साथ आओ, मेरे आइडियल, मेरे आदर्श हैं भगत सिंह। अपन मिलके एक ऐसी टीम बनाएंगे दोस्त जिसमें अपन भारत का सारा बेरोजगारी खत्म करेंगे, सब लोगों को रोजगार देंगे और सब लोगों को स्वयं सेल्फ मेड सारे यूथ को बिलियनर बनाएंगे, करोड़पति बनाएंगे। तो आप मेरे साथ आओ, मैं आपको ट्रेन करूंगा, कोच करूंगा, सोनू सर आपको ट्रेन और कोच करेंगे और हम आपको सिखाएंगे बिजनेस कैसे बिल्ड होता है। So all the very best, welcome to the family, take care, जय हिंद, जय भारत।